Thirteenth Feb 2023 का thehindu newspaper analysis start करते हैं। कल यानी कि ट्वेल्थ फेब को मैंने कोई वीडियो अपलोड नहीं किया था। उसका एक तो कारण ये था कि संडे था और उसमें ना मैंने जब चेक किया तो मोस्टली जो न्यूज़ थी ना वो रिपीट हुई थी वीक की ही, और एक दो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो मैंने कवर कर दी हैं अच्छे से। जो उससे पहले दिन के मिसिंग एडिटोरियल था उसको भी समराइज़ कर दिया है। तो आज वाले में हम लोग एक्चुअली ट्वेल्थ का कंटेंट भी कवर करेंगे और हम थर्टीन्थ का भी, जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी देखेंगे, मेंस के भी, प्रीलिम्स के भी, वो भी सब कवर्ड है। तो स्टार्ट करते हैं। हमारा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आज का वो है China is planning Aksai Chin railway line to connect Tibet and Xinjiang province. अब ये जो एरिया है ना, ये जो लाइन नेटवर्क बनाने वाले हैं, अपना नेटवर्क बना रहे हैं उससे कोई दिक्कत नहीं है, बट हमारे ये इंडिया के रीजन से पास करेगा, ये हमारे लिए इशू बनता है। तो इंडिया का वो कौन सा रीजन है? देखो ये जो पूरा मैप आपको जम्मू एंड कश्मीर का दिखाई दे रहा है ना सामने, इसमें ये जो येलो कलर का पार्ट है ना, this is the only region that is in access with India. ये जो डार्क ग्रीन में ये हमारा एरिया है, लेकिन ये पाकिस्तान ने ऑक्यूपाई किया हुआ है। अभी पाकिस्तान के साथ जो हमारी लाइन है बॉर्डर की, उसको हम लोग बोलते हैं लाइन ऑफ कंट्रोल, यानी कि एल ओ सी। और चाइना के साथ जो हमारी बॉर्डर लाइन है जिसको हम लोग बोलते हैं L A C, line of actual control. और ये जो कुछ एरिया था जो पी ओ के का पार्ट था, लेकिन फिर पाकिस्तान ने ये चाइना को दे दिया था। तो एक्चुअल में अगर आप देखोगे तो अगर मैं चाइना की बाउंड्री इंडिया के साथ बनानी चाहूँ कश्मीर रीजन के साथ में, तो वो कुछ इस तरीके से बनती है। दिस इज़ द बाउंड्री, इसके बियॉन्ड पूरा का पूरा ये चाइना है। तो ये पूरा रीजन चाइना का, ये अक्साई चीन का रीजन हमारा था, बट ये चाइना ने किसी तरीके से ऑक्यूपाई कर लिया था। अब हो ये रहा है कि इंडिया कहता है कि ये वाला हमारा पार्ट है, तो आप यहाँ पर कुछ नहीं कर सकते, एंड यहाँ पर भी। तो दिस इज़ द रीजन जहाँ से सी पैक भी पास करता है चाइना का। और चाइना अब एक रेलवे नेटवर्क बना रहा है जहाँ पर यहाँ इनका शिनजियांग प्रोविंस है और इधर इनका ये पूरा तिब्बतन रीजन है। तो चाइना जो रेलवे नेटवर्क पास कराएगा वो थ्रू अक्साई चीन गुजरेगा। इंडिया के लिए ये एक प्रॉब्लम है। Now let's try to understand. तो ये एक अपना नया रेलवे लाइन का कंस्ट्रक्शन करने वाले हैं, शिनजियांग और तिब्बत को कनेक्ट करेंगे। ये जाएगा हमारे एल ए सी के पास से गुजरेगा। और ये हमारा अक्साई चीन का जो रीजन है ना, चीन है ये, चाइना नहीं है, अक्साई चीन। तो ये, अ, इनकी जो तिब्बत में जो ऑटोनोमस रीजन की गवर्नमेंट है ना, उसने ये प्लान बताया था रिसेंटली कि ये अक्साई चीन से गुजरेगा। इनका मीडियम से लॉन्ग टर्म का रेलवे का प्लान है। इन्होंने कहा था कि अपना ये टी ए आर का जो रेलवे नेटवर्क है ना, इसको एक्सपैंड करेंगे 2025 तक इसको 4000 किलोमीटर का बना देंगे। राइट now ये 1400 किलोमीटर का है, तो almost they are adding 2500 kilometre to this. अब ये इंडिया और नेपाल के बॉर्डर के पास से गुजरेगा। इंडिया के लिए ये सारी बहुत टेंशन वाली चीज़ है, क्योंकि इसी ऐसे ही कुछ कंस्ट्रक्शन के कारण ही 1962 वाला जो हमारा वॉर हुआ था।
अब कौन से कौन से लोकेशन से गुजरने वाला है वो एक अलग चीज़ें हैं, लेकिन हमारे लिए पॉइंट ही बनता है कि चाइना का ना ट्विन पर्पज़ क्या है यहाँ पर। अब इसको दो पर्पज़ से देखा जा रहा है। एक तो चाइना अपनी बॉर्डर सिक्योरिटी को इंक्रीज़ कर रहा है ताकि उनके बॉर्डर एरियाज़ को वो क्लोजली इंटीग्रेट कर सके, फ्यूचर में जब भी रिक्वायरमेंट हो तो बहुत क्विकली अपनी यहाँ पर फोर्सेस को मोबिलाइज कर सके। एंड सेकंड, तिब्बत का जो इकोनॉमिक रीजन इंटीग्रेशन करना चाह रहा है, हिंटरलैंड यानी कि तिब्बत के जो दूर दराज के इलाके हैं ना, उन सबको वो इंटीग्रेट करके मर्ज करके एक बनाने की कोशिश कर रहा है। दिस इज़ अनदर इशू जो चाइना का और इंडिया का बॉर्डर का इशू स्टार्ट हो गया अभी। अब देखते हैं कितना दिनों तक और चलता है। तो 1400 किलोमीटर की थी, 4000 किलोमीटर बनाएंगे, 2500 किलोमीटर के आसपास ये नया ऐड करने वाले हैं। तो राइट नाउ तिब्बत के अंदर ना सिर्फ 3 रेलवे लाइन्स हैं, राइट। तो जो कि बेसिकली 2006 में, 2014, 2006 में ऐड की, 2014 में इन्होंने ऐड की थी और उसके फिर 2021 में इन्होंने ऐड की थी। और एक लहासा निंगची लाइन है जो कि तिब्बत के साउथ ईस्ट से जाती है और वो हमारे इंडिया के अरुणाचल प्रदेश के बॉर्डर के पास से गुजरती है। इसको भी ये लोग एक्सटेंड करेंगे, इसको इनका एक प्रोविंशियल कैपिटल है सिचुआन का, वहाँ तक लेके जाएंगे। वहाँ पर अपनी मेजर इकोनॉमी मिलिट्री हब को वेस्टर्न चाइना में ये लोग प्रमोट करना चाहते हैं। इनका मेजर एम ये है ना, इनकी जो दो रीजनल कैपिटल्स हो जाएंगे ना, इनका टाइम पीरियड ये 36 आवर से रिड्यूस करके वन बाई थर्ड पे ले आएंगे, यानी कि 12 घंटे करना चाहते हैं। That's why China is working on this thing. तो India is looking at this against as an, uh, again as an, uh, aggression toward the sovereignty of India and हमारे डिस्प्यूटेड एरिया के ऊपर, uh, they are trying to work. तो जाहिर सी बात है इंडिया इसको लेकर के इशू रेज करेगा दोबारा से। And let's see how this thing rolls out in future. Important current affair start करते हैं। सबसे पहले हमारा जो टॉपिक है वो है the muons penetrate ancient Xi'an fortress wall. तो ये क्या है, इसको समझने की कोशिश करेंगे। रिसेंटली एक स्टडी की गई थी यहाँ पर रिसर्चर्स ये एग्जामिन कर रहे थे कि चाइना की जो एंशिएंट सिटी है ना शिनजियान, उसकी जो फोर्ट्रेस की जो वॉल है ना, उसको हम लोग पेनेट्रेट कर सकते हैं क्या, कि उसका पूरा का पूरा स्टोन का जो सरफेस है, क्या ये म्यूऑन्स के पार्टिकल्स उसको आउटर स्पेस से पेनेट्रेट कर पाएंगे। तो इसी को एग्जामिन करना था। अब इसमें म्यूऑन्स होते क्या हैं एंड ये म्यूोग्राफी क्या स्टडी होती है। तो ये है वो फोर्ट्रेस की वॉल एंड ये आप देखोगे तो बहुत ही ब्रॉड है ये एंड पत्थर की बनी हुई है। एंड किस तरीके से ये स्पेस में से इन पार्टिकल्स को यूजिंग अ डिवाइस भेजा जाएगा और how can these particles penetrate this wall. तो काम कुछ इस तरीके से करता है, यूजिंग अ डिवाइस ये पार्टिकल्स पेनिट्रेट करते हैं इस वॉल को। समझने की कोशिश करेंगे। एक प्रोसेस होता है उसको बोलते हैं म्यूोग्राफी। इस मेथड के अंदर बहुत जो लार्ज स्ट्रक्चर्स होते हैं ना, उनके अंदर म्यूऑन्स की पेनिट्रेशन की पावर को चेक किया जाता है। तो इसका इस्तेमाल कहाँ करते हैं? जनरली ये चीज़ आर्कियोलॉजी में इस्तेमाल की जाती है एंड आर्कियोलॉजिस्ट इसका इस्तेमाल करते हैं बहुत सारे जो आर्कियोलॉजिकल साइट्स होते हैं उनको इन्वेस्टिगेट करने के लिए। नाइनटीन सिक्सटीज़ के अंदर जो हमारे नोबेल प्राइज विनिंग फिजिसिस्ट थे लुइस एल्वरेज, उन्होंने इसका इस्तेमाल सबसे पहले किया था गीज़ा के अंदर जो पिरामिड थे ना ऑफ काफरे के। इसके अलावा भी कस्टम्स जो होते हैं ना हमारे एयरपोर्ट्स वगैरह के ऊपर, उस पर सिक्योरिटी में एंड वॉल्केनोज की इंटरनल इमेजिंग में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है।
2015 में साइंटिस्ट ने इसका इस्तेमाल फुकुशिमा का जो न्यूक्लियर रिएक्टर था ना उस पर भी किया था। एंड इसके अलावा जो इटली का वोल्केनो था माउंट वेसुवियस, वहाँ भी इसका इस्तेमाल किया गया था। तो ये म्यूऑन्स क्या होते हैं? ये भी सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं जो कि स्पेस से आते रहते हैं, यानी कि they are created जब पार्टिकल्स हमारे अर्थ के एटमॉस्फेयर, हमारी कॉस्मिक जो रेज होती है ना उसके साथ जब हमारे अर्थ के एटमॉस्फेयर में पार्टिकल्स का कोलिजन होता है तो। और ये कॉस्मिक रेज क्या होती हैं? ये भी हाई एनर्जी के पार्टिकल्स ही होते हैं जो स्पीड ऑफ लाइट से ट्रेवल करते हैं। साइंटिफिक अमेरिकन मैगजीन के accordingly about 10,000 muons reach each and every square, मतलब every square metre of the earth surface in a minute. एक मिनट के अंदर अर्थ का जो सरफेस है ना पूरा का पूरा, हम लोग अब अर्थ का आप लोग अगर एक फ्लैट सरफेस कंसिडर करते हो तो उसमें एक स्क्वायर मीटर के अंदर 10,000 के आसपास म्यूऑन जो होते हैं उस पर पहुंचते हैं। तो ये जो पार्टिकल्स होते हैं ये इलेक्ट्रॉन जैसे ही होते हैं, लेकिन इनका जो मास होता है ना वो 207 टाइम्स ज़्यादा होता है इलेक्ट्रॉन से, इसलिए इनको फैट इलेक्ट्रॉन्स, मोटे इलेक्ट्रॉन्स भी बोलते हैं। लेकिन जो म्यूऑन्स होते हैं बहुत हैवी होते हैं, तो they can travel hundreds of metres of rock और the matter before getting absorbed और डिकेड। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं, इसी कारण से इनको आर्कियोलॉजी में इस्तेमाल किया जाता है। अगर हम इलेक्ट्रॉन्स की कंपैरिजन करते हैं तो they can penetrate only through only a few centimetres and they are highly unstable. तो ये सिर्फ 2.2 माइक्रो सेकेंड्स के लिए ही एग्जिस्ट करते हैं। तो साइंटिस्ट इस मी-, एक म्यूऑन डिटेक्टर का इस्तेमाल कर रहे हैं, इसका नाम है कॉर्मिस, कॉस्मिक रे म्यूऑन इमेजिंग सिस्टम का। ये जो शिंजियान की जो सिटी की जो वॉल है ना, इसको स्टडी करने के लिए। तो ये टॉपिक था म्यूऑन्स वगैरह के बारे में आ सकता है। साइंस एंड टेक में कोई जो भी ऐसी टेक्नोलॉजी होती है उस पर there are questions and you need to know about them. कुछ आइडिया होना चाहिए आपको। जिसको थोड़ा बहुत साइंटिफिक, अ, साइंस बैकग्राउंड रहा तो उसको हल्का बहुत आइडिया होता। वैसे ये इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन तो सबने पढ़े होते हैं, फिफ्थ सिक्स सेवन्थ क्लास में ये तो कॉमन सब्जेक्ट्स होते हैं, तो उसके अकॉर्डिंगली आपको आइडिया लग ही सकता है। बाकी म्यूनोग्राफी क्या हो गया, actually there will be higher chance की म्यूोग्राफी के एप्लीकेशंस पर क्वेश्चन आ सकते हैं, क्योंकि अगर आप देखोगे प्रीलिम्स में साइंस एंड टेक में जो क्वेश्चंस की रेंज होती है ना उसमें सेवेंटी टू एटी परसेंट जो क्वेश्चंस होते हैं साइंस एंड टेक के सिर्फ, उसमें से सेवेंटी एटी परसेंट आपके एप्लीकेशन बेस्ड ज़्यादा आते हैं। तो ध्यान रखिएगा म्यूोग्राफी क्या होती है। एंड रिसेंटली इसका चाइना की जो शिंजियान, अ, फोर्ट्रेस की जो सिटी की वॉल थी ना, उसको पेनिट्रेट करने के लिए, उसको इन्वेस्टिगेट स्टडी करने के लिए किया गया था इस्तेमाल। हमारे पास एक Editorial था ना, the battle against child marriage. Assam cracks down on child marriage, but the activist and the health workers, they seek an all round approach from education of girls to awareness campaigns to stop the practice. Rahul Karmakar ji की रिपोर्ट थी ये।
तो Editorial था, बट मैंने उससे जब हाईलाइट वाईलाइट करने लगा तो I thought कि समरी पढ़ा देना ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि ये वो वाला Editorial नहीं है जिसमें से आपको कुछ सेंटेंस मिल रहा था। तो हो ये रहा है ना, पिछले कुछ दिनों से असम गवर्नमेंट ने ना मोर देन 2000 लोगों को गिरफ्तार किया था, क्योंकि उनका एक कैंपेन चल रहा था अगेंस्ट Child Marriages. अब पुलिस क्या कर रही है, इसमें रेट्रोस्पेक्टिवली लोगों को बुक कर रही है। रेट्रोस्पेक्टिव का मतलब होता है कि पहले जो ये गलतियाँ कर चुके हैं, ऐसा नहीं कि अभी राइट now जो कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि पिछले 7 सालों में जो लोग Child Marriages का हिस्सा थे ना, उन सबको फोकस किया जा रहा है मुल्लास पे, काजीज पे, पुजारी के ऊपर, जो इन मैरिजेस को कंडक्ट करवाते हैं। अभी अरेस्ट किए जा रहे थे क्योंकि ना जो मुस्लिम विमेन होती है ना, उनकी मिनिमम एज ऑफ मैरिज के ऊपर एक डिबेट चल रहा था। तो कौन से ऐसे कानून हैं जिनके तहत इनको अरेस्ट किया जा रहा है, उनको समझने की कोशिश करेंगे हम लोग। मेन, पुरुष जिन्होंने मैर-, जिन्होंने शादी की थी, उन लड़कियों से जिनकी शादी के समय उम्र 14 साल से कम थी, उनको बुक किया जा रहा है अंडर पॉक्सो एक्ट। पॉक्सो की फुल फॉर्म होती है protection of children from the sexual offences. And वो लड़कियाँ जिनकी उम्र 14 से 18 थी, उनको बुक किया जा रहा है अंडर PCMA 2006, prevention of Child Marriage Act. दोनों एक्ट्स को समझ लेते हैं एक बार। ये जो टॉपिक है ना आपका, ये GS 2 में सोशल इश्यूज वाला टॉपिक है आपका। पॉक्सो एक्ट 2012 के अंदर आया था, यानी कि अगर आप किसी माइनर के बीच में और किसी एडल्ट के बीच में अगर कोई सेक्सुअल इंटीमेट कोई मूवमेंट ऐसा होता है तो उस चीज़ को क्रिमिनलाइज किया गया था। कोई अडल्ट अगर किसी माइनर के साथ कोई सेक्सुअल असॉल्ट करता है तो, और उस लॉ ने, इस लॉ से does not recognise minors consent and valid, यानी कि उसने कहा कि अगर कोई ऐसा बच्चा जो माइनर है ना, वो कहेगा कि हाँ मेरी सहमति से ये हुआ था, है ना, ये जो मेरी सहमति मेरे कंसेंट था, तो इस लॉ ने कहा कि उसको हम वैलिड नहीं मानेंगे। छोटे बच्चे की सहमति भी यहाँ पर नहीं मानेंगे, क्योंकि कभी-कभी ऐसा हो सकता है ना इस अडल्ट ने उस बच्चे के ऊपर किसी तरह का कोई प्रेशर डाला हो, है ना, उसको बहला फुसला करके अगर तूने ऐसे बोल दिया तो तेरे परिवार को ख़त्म कर दिया जाएगा। कुछ लोग कर देते हैं, ऐसी कहानी आप लोगों ने देखी होंगी। तो उन्होंने कहा कि छोटे बच्चे का भी कंसेंट होगा वो वैलिड नहीं होगा। तो कोई भी अगर सेक्सुअल असॉल्ट होता है ना पॉक्सो एक्ट के अंदर, वो non bailable and cognizable offence होता है, यानी कि एक तो ज़मानत भी नहीं मिलेगी आपको, दूसरा उसमें आपको गिरफ्तार किया जा सकता है बिना किसी वारंट के। So a presumption of the sexual assault is being made, एक प्रिजम्पशन कर लिया जाता है। अगर Child Marriage होती है ना जिसके अंदर लड़की की उम्र 14 से कम होती है, तो उसको कंसिडर ही किया जाता है ये तो, अ, सेक्सुअल असॉल्ट हुआ है इसका। Sexual assault which is not penetrative carries a minimum imprisonment of तीन, 3 years that may extend to 5 years with a fine. तो सेक्शन 19 जो है इस एक्ट का, उसमें बात की गई थी मैंडेटरी रिपोर्टिंग ऑब्लिगेशन, यानी कि एक पर्सन जिसको इस बात पर शक होता है या फिर जिसको किसी सेक्सुअल ऑफेंस की कोई नॉलेज होती है जो छोटे बच्चे के खिलाफ किया गया था, उसको एक रिपोर्ट, अ, जारी करनी पड़ेगी, रिपोर्ट करना पड़ेगा पुलिस के सामने, या फिर कोई स्पेशल जुवेनाइल, जुवेनाइल पुलिस की यूनिट होती है। तो उन्होंने बस ये सेक्शन 19 जो है ना, ये थोड़ा सा लोगों के लिए मुश्किल हो जाता है। उन्होंने कहा था कि मैंडेटरी है, रिपोर्टिंग मैंडेटरी है, ठीक है।
और जो व्यक्ति जिसको पता था कि ऐसा हो रहा है, अगर वो नहीं करता ना, उसके लिए भी सजा है। फॉर एग्जाम्पल एक पर्सन ए है, ठीक है, और यहाँ पर एक माइनर था और यहाँ पर एक अडल्ट भी था, ठीक है, इनके बीच में किसी तरह का कोई सेक्सुअल ऑफेंस हुआ। अब ए जो पर्सन था इसको पता चल गया कि इन दोनों के बीच में कुछ गड़बड़ हुई है, बट ए ने रिपोर्ट नहीं किया और बाद में जब कुछ केस चल रहा था इनकी कहीं से पता चल जाती है और ये भी समझ में आता है कि ए को इस बात के बारे में मालूम था, संज्ञान था इस बात का, लेकिन एक ए ने रिपोर्ट नहीं की, तो ए को भी फाइन लग सकता है, ए को भी सजा हो सकती है। तो इस पूरे के पूरे एक्ट को ना बच्चों की सेफ्टी को ध्यान में रख के बनाया गया था। Then prevention of Child Marriage Act 2006 में आता है। उन्होंने कहा था कि Child Marriage ना इलीगल है बट वॉइड नहीं हो सकती हैं, ठीक है, यानी कि they are voidable at the minor's choice if he or she petitions the court to declare the marriage null and void. उन्होंने कहा कि गैर कानूनी तो है लेकिन हम रद्द नहीं कर सकते इस एक्ट के तहत। रद्द कब करेंगे? जब जो माइनर होगा ना उसकी चॉइस होगी, वो अपना पिटीशन दाखिल करे कोर्ट के अंदर कि ये जो मैरिज है इसको नल एंड वॉइड कर दिया जाए। तो ये छोटे बच्चे के जो 14 से कम का जो होगा ना चाइल्ड होगा उसके ऊपर होगा। इस एक्ट के तहत 18 ईयर्स को मिनिमम रखा गया था विमेन के लिए और मेन के लिए रखा गया था 21 ईयर्स की मिनिमम एज। इसके बियॉन्ड, इसके 18 प्लस में जो लड़कियां, 21 प्लस में जो लड़के होंगे उसको प्रिवेंशन ऑफ Child Marriage के तहत कवर नहीं किया जाएगा। अब इसमें पनिशमेंट भी मिलती है, है ना, 2 साल तक की उसके बियॉन्ड फाइन भी लग सकता है, 1 लाख रुपए तक का, और दोनों भी हो सकते हैं। तो पनिशमेंट किसको मिलती है? Anyone who performs, conducts, directs और अबेट्स एनी Child Marriage. तो कहीं Child Marriage हो रही है उसका हिस्सा गलती से भी मत बन जाना, पता नहीं इनमें से कौन सी चीज़ में आपको वो पार्ट बना करके सजा देना स्टार्ट कर देंगे। अभी यही हुआ ना असम के अंदर, देखो relatives of two persons who were arrested as part of the crackdown against child marriage break down outside a police station in Morigaon district of Assam. तो 2000 के आसपास लोगों को पकड़ा गया, उसमें मुल्लास, काजीज, पुजारी सब हैं। ये वही लोग थे जो कहीं ना कहीं परफॉर्म कर रहे थे, कंडक्ट कर रहे थे, उसका पार्ट बने हुए थे। अभी डिबेट क्या चल रहा है मुस्लिम एज ऑफ मैरिज पर, क्योंकि ये आर्टिकल हमारा इसी चीज़ के बारे में था। तो जो मुस्लिम के पर्सनल लॉज है ना, उसके तहत जो मैरिज ऑफ ब्राइड होती है ना, is obtained when who has attained puberty, यानी कि जब आप लोगों ने स्कूल टाइम में पढ़ा होगा ना बायोलॉजी के अंदर कि मेल एंड फीमेल की जो वो होती है ना एडोलेसेंस जो स्टार्ट होती है वो थोड़ी सी मेल की स्टार्ट होती है अराउंड 13 14 के आसपास से 15 तक भी, है ना। फीमेल्स की थोड़ी जल्दी स्टार्ट हो जाती है 11 12 13। तो जो मुस्लिम पर्सनल लॉज होते हैं ना, उन्होंने कहा कि लड़कियां जब अपनी प्यूबर्टी की एज अटेन कर लेती हैं ना 11 12 13 साल की उम्र तक, उस समय they are ready to become a bride, वो शादी के लिए तैयार हो जाती हैं। ये ऐसा मुस्लिम पर्सनल लॉज के अकॉर्डिंगली होता है।
अब जो गैप है ना between the Muslim personal law and जो स्पेशल लेजिस्लेशन है जिसके कारण प्रिवेंशन ये Child Marriage को रोका जाता है सेक्सुअल एक्टिविटीज़ का, उसके कारण इस तरह की मैरिजेस के अंदर ना बहुत सारी क्रिमिनलिटी भी होती है। तो दूसरे जो रिलीजन्स हैं उनके पर्सनल लॉज क्या कहते हैं, एक हिंदू सक्सेशन एक्ट है 1956 का, उसमें बात की गई है हिंदूज, बुद्धिस्ट, जैन और सिख की प्रॉपर्टी इनहेरिटेंस को लेकर के। एक हमारे पास Parsis marriage and divorce act है 1936 का, वहाँ पर उनके रिलीजियस ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग शादी कैसे की जाएगी। एक हिंदू मैरिज एक्ट भी है जिसके तहत जो लोग हिंदूज होते हैं उनकी मैरिज का क्या मतलब एज वगैरह का क्या होगा, उन सबको कोडिफाई किया गया था। तो इस सब के ऊपर सेंट्रल गवर्नमेंट का स्टैंड क्या है? जब हमारी 1947 का टाइम था, उन्होंने कहा था कि जो मिनिमम मैरिजेबल एज है ना वो थी 15 ईयर्स फीमेल की और 18 ईयर्स थी मेन की। 1978 में गवर्नमेंट ने इसको इंक्रीज़ किया, लड़कियों के लिए कर दिया उसको 18 साल, लड़कों के लिए कर दिया उसको फिर 21 साल। 2008 में लॉ कमीशन की एक रिपोर्ट आती है, उन्होंने कहा था कि जो मिनिमम मैरिजेबल एज है ना वो दोनों की, मैन और वीमेन की, दोनों की 18 साल ही होनी चाहिए। 2020 में जया जेटली कमेटी एस्टेब्लिश की गई थी ministry of women and child development के द्वारा। उन्होंने भी कहा था कि कुछ फैक्टर्स हैं जैसे कि रिप्रोडक्टिव हेल्थ हो गया, एजुकेशन हो गया, इन सबको ध्यान में रखते हुए उन्होंने कहा था कि 18 साल दोनों की कॉमन हो जानी चाहिए। अभी रिसेंटली 2021 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने बात की थी प्रिवेंशन ऑफ Child Marriage के एक्ट में अमेंडमेंट की। उन्होंने रेज़ किया था जो मैनेजेबल एज, मैरिजेबल एज होगी ना वीमेन की अक्रॉस ऑल द रिलीजन्स, उसको 18 से 21 करने की बात की गई थी। लॉ कमीशन कह रहा था कि लड़कों की 21 का रिड्यूस करके लड़कियों के साथ ले आओ 18 पे। अभी जो गवर्नमेंट ने अमेंडमेंट की बात की थी ना, उन्होंने कहा था कि इसको लड़कियों का जो 18 था ना इसको इंक्रीज करके 21 पे ले आओ। तो as per the union minister of women and child development, ये जो अमेंडमेंट होगा ये अप्लाई होगा सभी कम्युनिटीज़ के ऊपर जब ये इनेक्ट हो जाएगा, एंड इससे जो पहले वाले सारे मैरिज और पर्सनल लॉस हैं उन सबके ऊपर ही सुपरसीड करेगा। अब नोट क्या है, along with Indian laws and the constitutional provisions, कुछ जो मॉडर्न इंटरनेशनल लॉज और कन्वेंशन है ना, जहाँ पर मिनिमम एज की बात की जाती है, तो उसके अंदर भी कुछ कन्वेंशन है। यूएन का convention on consent to marriage है, alright, and minimum age for marriage and registration of marriages है, UN convention on elimination of all forms of discrimination against women है, बीजिंग डिक्लेरेशन भी है। ये सब के सब वो कन्वेंशन हैं जो विमेन की स्पेसिफिक बात करते हैं, एक मिनिमम लीगल एज की बात करते हैं विमेन के स्पेसिफिक में। बट Child Marriage जो है आज की डेट में रिलीजियस सैंक्शंस के तहत चलता रहता है, और इंडिया के अंदर ये चीज़ ना मोस्टली आपको राजस्थान में, वेस्ट बंगाल में देखने को मिलेगी। हम लोगों ने पहले एक एडिटोरियल ही कवर किया था, इससे मिलता जुलता उसमें बात की गई थी दो स्टेट्स की, कि इंडिया के अंदर राजस्थान और वेस्ट बंगाल ऐसे एरियाज होते हैं जहाँ पर Child Marriages सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है।
Considering the previous year question 2016 में एक सवाल आया था, examine the main provisions of the national child policy and throw the light on the state of status of its implementation. तो ये टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण था, एडिटोरियल था, समराइज करके, अ, जो मेन मेन पॉइंट्स थे वो आपके सामने पेश कर दिए गए हैं। तो असम के अंदर ये चल रहा है एंड असम के अंदर सिटीजनशिप को लेकर भी काफ़ी शोर था, जब वो एनआरसी वाला मुद्दा आया था, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट का भी आया था। तो ध्यान में रखा करो कि कौन से स्टेट के अंदर किस तरह की चीज़ें चल रही है। तो बेसिकली असम के अंदर भी जो, अ, मुद्दा आया था ना एनआरसी वाला, मैं ऑफ द टॉपिक जा रहा हूँ बट बता ही देता हूँ, इन सब का ऑरिजिन पता है कहाँ हुआ था? 1971 का जो लिबरेशन वॉर हुआ था ना बांग्लादेश के साथ, वहाँ से बहुत सारे लोग जो थे वो र-, इधर असम में आ गए थे। और इसका ऑरिजिन कहाँ हुआ था? 1947 के अंदर जो हमारा पार्टीशन हुआ था। तो बहुत हद तक असम के अंदर जो सिचुएशन हो रही थी ना, उसके लिए सत्तर पिचहत्तर साल पहले जो पाकिस्तान ने किया था ना, वो सब जिम्मेदार था। अगर पार्टीशन में वो चीज़ें नहीं होती ना, तो आज की डेट में हम लोग कंट्री के अंदर बहुत सारे जो मुद्दे देख रहे हैं ना, हमारी कंट्री का इतना बड़ा मेजर डिफेंस का जो बजट है वो हम लोग जम्मू एंड कश्मीर में, उसके बाद पंजाब की बॉर्डर पर लगा रहे होते हैं पाकिस्तानी, अ, जो टेररिज्म को रोकने के लिए, उन सब का वो क्या है, कॉन्सिक्वेंसेज हैं 1947 में लिए गए पार्टीशन के डिसीजन के कॉन्सिक्वेंसेज जो आज तक झेल रहे हैं, और पता नहीं कितने सारे और झेल और झेलना पड़ेगा। तो इसलिए, अ, आप लोगों के लिए मैं ये बात इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि डेफिनेटली आप में से काफ़ी लोग बनेंगे ऑफिसर्स फ्यूचर में, और बहुत हद तक आप लोग जिम्मेदार होंगे देश की नीतियाँ बनाने के लिए, आगे भविष्य में क्या होगा, पुरानी जो गलतियाँ हुई हैं उनको सुधारने के लिए, जो लोगों ने उसमें सहा है झेला है उन सबको बेहतर करने के लिए। तो इन बातों को समझना ज़रूरी है, इनके रूट्स को समझना ज़रूरी है कि considering the past also and present को देखते हुए आगे कैसे बढ़ा जा सकता है, चीज़ों को बेहतर कैसे किया जा सकता है। Now we have this topic Groundwater Loss for the India Indian Ganga Basin. अब आपके सामने आपको मैप दिखाई दे रहा होगा, ये हमारी रिवर गंगा है, ऑल राइट, और ये यहाँ से जाकर के बे ऑफ बंगाल में, जो कि हमारा बॉब है, वहाँ पर जाकर ये ड्रेन हो जाती है। इसमें एक साइड से यहाँ ब्रह्मपुत्रा भी मिलती है, यमुना भी मिलती है, और भी बहुत सारी नदियाँ हैं जो इसकी ट्रिब्यूटरीज बन जाती हैं आगे जा कर के। तो ये पूरा का पूरा जो रीजन है ना, ये बन जाता है हमारा Ganga Basin. अगर आप देखोगे ये येलो कलर में और कुछ वॉयलेट से कलर में हाईलाइट किया हुआ है, हल्का सा ग्रीन भी है, तो ये पूरा का पूरा Ganga Basin बनता है। तो इसमें कौन से कौन से स्टेट्स आ गए? You have, we have this New Delhi, थोड़ा हिमाचल प्रदेश का पार्ट भी है, and Uttarakhand is there, Nepal is there, Tibet का भी कुछ रीजन है, भूटान, ये भी, हालांकि ये ब्रह्मपुत्रा वाला ज़्यादा बनता है, लेट्स काउंट इंडिया वाला पार्ट में। Then we have Rajasthan is there, Madhya Pradesh है, यहाँ से छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, West Bengal is there, UP Bihar तो पूरा पूरा ही होता है इसमें। ये सारा का सारा हमारा Ganga Basin का पार्ट बनता है।
एक रिपोर्ट आई थी रिसेंटली, उसमें बात की गई थी कि ग्राउंड वाटर का जो स्टोरेज का लॉस हो रहा है ना Ganga Basin के अंदर, उसको हम लोग फिर कैसे हैंडल करेंगे फर्दर। एंड इसमें they are using multiple lines of evidence also. उनसे ये पता चला था कि Ganga Basin के अंदर जो ग्राउंड वाटर का स्टोरेज लेवल था ना, वो 2.6 सेंटीमीटर तक हर साल तक डिक्लाइन कर रहा है। तो ये सारी फाइंडिंग्स क्या है, इनको भी ज़रा देखेंगे, गंगा रिवर सिस्टम को देखेंगे। पहले कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखते हैं। 2020 में एक क्वेश्चन आया था, उसमें बात की गई थी 36% जो इंडिया के डिस्ट्रिक्ट्स हैं ना, उनको क्लासीफाई किया गया एज ओवर एक्सप्लॉइटेड और critical by the Central Ground Water Authority. Central Ground Water Authority was formed under the Environment Protection Act. India has the largest area under the ground water irrigation in the world. फिर इसमें 1 only, 2 and 3 only, 2 only, 1 and 3 only. Answer था इसका बी, यानी कि 2 एंड 3, यानी कि C G W A comes under Environment Protection Act and India has the largest area under ground water irrigation in India. तो ये जो 36% ऑफ indian डिस्ट्रिक्ट्स को क्लासीफाई किया गया था ओवर एक्सप्लॉइटेड क्रिटिकल, ये वाला पॉइंट हमारे यहाँ गलत है। समझ लेते हैं एक बार सारी इन चीज़ों को, उसके बाद थोड़े से मेंस के क्वेश्चन देख, चलो पहले मेंस के क्वेश्चन पर नजर डालते हैं। 2015 में दो क्वेश्चन आए थे। पहला था India is well endowed with fresh water resources, critically examine why it still suffers from the water scarcity. एक और था discuss the Namami Gange and the National Mission for Clean Ganga programme and the causes of mixed results from the previous scheme. What quantum leaps can help preserve the river Ganga better than the incremental inputs. एक क्वेश्चन 2018 में आया था, the ideal solution to depleting ground water resources in India is the water harvesting system, how can it be made effective in the urban areas. तो देखो कि अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बिल्कुल रिलेटेड टॉपिक से आते हैं, और ये तो आप, अ, एक्सप्लेनेशन है पूरा का पूरा, चाहो तो आप पढ़ सकते हो। अब हम लोग अपना एक टॉपिक थोड़ा देख लेते हैं कि Ganga Basin का जो ये पूरा का पूरा एक्विफर है ना, ये लार्जेस्ट रिजर्वर बनता है ग्राउंड वाटर का। अभी जो रिपोर्ट आई थी उसकी क्या फाइंडिंग्स थी उसको प-, पता करने की कोशिश करते हैं। तो उन्होंने कहा 1996 से लेकर और 2017 तक, यानी कि ऑलमोस्ट 2 डेकेड्स की बात की जा रही थी, ये जो एवरेज ग्राउंड वाटर लेवल था ना, ये 2.6 सेंटीमीटर पर ईयर तक डिग्रेड कर रहा था, पानी इतना कम होता जा रहा था। और ये जो डेटा का, अ, एनालिसिस किया गया है ना, ये आया था from the GRACE, gravity recovery and climate experiment. GRACE के सैटेलाइट्स 2002 में लॉन्च की गई थी, वो इंडिया के अर्थ के वाटर रिजर्व, रिजर्वेस को लैंड, आइस और ओशन पर ट्रैक करती हैं। अब देखो आपका जो भी वाटर का, अ, टॉपिक आएगा ना, उसमें अगर आप ग्रेस सैटेलाइट के बारे में मेंशन करोगे तो ये यूनिक पॉइंट बन जाएगा आपके आंसर में। जो एवरेज स्टोरेज डिक्लाइन देखने को मिला था यूपी, बिहार, वेस्ट बंगाल के अंदर, वो था रफली 2 सेंटीमीटर पर ईयर, 0.6 सेंटीमीटर इस तरीके से।
और ये जो इम्पैक्ट्स थे ज़्यादा देखने को मिले थे राजस्थान, हरियाणा एंड दिल्ली के अंदर। यहाँ पर बहुत ज़्यादा लार्ज अमाउंट के अंदर डिक्लाइन देखने को मिला था। अब आपको उसका सारा डेटा याद करना ज़रूरी है? सारा मत करो, एवरेज वाला याद कर लो एक, क्योंकि सारा कितना याद करोगे, इतने सारे टॉपिक्स हैं, इतने सारे वेरिएशन होते हैं, तो एक याद करके रखो, एक एक स्टेट वाले में मत जाना। दिल्ली एंड हरियाणा के अंदर हाईएस्ट Groundwater के एब्स्ट्रैक्शन के रेट्स देखने को मिले थे। ब्रह्मपुत्रा बेसिन के अंदर भी ज़्यादा Groundwater लेवल का रिडक्शन था then Ganga and Indus basin. अब हमको थोड़ा सा गंगा रिवर सिस्टम हल्का सा समझ लेते हैं, because Brahmaputra वाले पे, इंडस वाले पे मेजर जो रिवर सिस्टम्स है ना इंडिया के अंदर, इन पर ट्रिब्यूटरीज वगैरह को लेकर के क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो क्या है हमारा गंगा रिवर सिस्टम? ये लॉन्गेस्ट रिवर है इंडिया के अंदर, 2510 किलोमीटर तक फ्लो करती है, माउंटेन से, वैलीज से, प्लेन से निकलती है एंड हिंदूज़ के द्वारा ये मोस्ट सेक्रेड रिवर है अर्थ पे। गंगा का जो बेसिन है वो इंडिया में भी है, तिब्बत में है, नेपाल, बांग्लादेश में भी है। इंडिया के अंदर यूपी, मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार, वेस्ट बंगाल, उत्तराखंड, झारखंड, हरियाणा, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश और दिल्ली में है। तो यानी कि हमारी कंट्री का जो जितना भी जोग्राफिकल एरिया है ना, उसका 26% जो है वो गंगा का बेसिन का पार्ट बन जाता है। इसकी शुरुआत होती है हिमालयाज़ में गंगोत्री ग्लेशियर थे, ग्लेशियर से, एंड जहाँ से इसकी उत्पत्ति होती है वहाँ इसको बोलते हैं भागीरथी। फिर वहाँ नीचे होते हुए आती है देवप्रयाग आती है, देवप्रयाग के अंदर ये अलकनंदा से मिल जाती है। तो जहाँ देवप्रयाग में अलकनंदा प्लस भागीरथी ए और बी मिलते हैं, वहाँ से इसका नया नाम बनता है, वो है गंगा। इसकी जो प्रिंसिपल ट्रिब्यूटरीज हैं जो राइट साइड से वो हैं यमुना और सोन। फिर लेफ्ट साइड से हैं इसकी रामगंगा, घाघरा, गंडक, कोसी, महानंदा। तो this is Son, this is Yamuna, ये गंगा के राइट साइड में है आप देखोगे तो। एंड लेफ्ट साइड में फिर घाघरा, गंडक, कोसी, ये सारी की सारी रिवर्स इधर से आती हैं। देन चंबल और बेतवा भी हैं इसके बाकी इंपॉर्टेंट सब ट्रिब्यूटरीज के अंदर। गैंजेस रिवर डॉल्फिन जो है ये एक एंडेंजर्ड एनिमल है, इसके ऊपर क्वेश्चन आ चुका है आपका पहले प्रीलिम्स के अंदर। फिर गंगा ब्रह्मपुत्र को भी ज्वाइन करती है, जो कि बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र को जमुना बोला जाता है, और फिर दोनों मिलकर के पद्मा बन जाती हैं। फिर गंगा, गंगा डेल्टा में, मतलब सुंदरबन जो डेल्टा है वहाँ जाकर के और ज़्यादा वाइड हो जाती है एंड बांग्लादेश के अंदर, तो बे ऑफ बी के अंदर ही पूरा का इसका पूरा इसका एंडिंग और ड्रेनेज होता है। So this is definitely an important topic, you can not miss this topic. Now we have this topic, Startup India Seed Fund Scheme. Recently Ministry of Commerce and Industry ने 477 करोड़ अप्रूव किए थे हमारे Startup India Seed Fund Scheme के तहत, जो कि हमारे Startup India इनिशिएटिव का ही एक फ्लैगशिप पार्ट है।
सीड फंडिंग यानी कि किसी भी स्टार्टअप के अंदर अर्ली स्टेज पे जो इन्वेस्टमेंट की जाती है ना, बिल्कुल स्टार्टिंग में, बिगिनिंग के टाइम पर, उसको हम लोग सीड फंडिंग, देखो सीड का मतलब ही होता है ना, वो छोटा सा होता है, छोटे से फिर वो बड़ा होता है, थोड़ा थोड़ा साइज में अगर पानी में डाल दोगे देन धीरे धीरे वो प्लांट में बढ़ता है, प्लांट से फिर वो ट्री बनता है। यानी कि वो फंडिंग आपके स्टार्टअप में जो बिल्कुल स्टार्टिंग में मिल रही होती है। तो कंपनी को एक ऐसे पॉइंट पर पहुंच पाना जहां पर वो additional rounds of funding secure कर पाए उसके लिए, और फिर वो बाद में सेल्फ सस्टेनिंग बन जाए, उसके लिए ये सीड फंड का कॉन्सेप्ट भी निकाला गया था। स्टार्टअप इंडिया क्या था? हमारे इंडिया के ना एक एक्शन प्लान था 19 एक्शन पॉइंट्स का, प्राइम मिनिस्टर के द्वारा जनवरी 2016 में लॉन्च किया गया था। यानी कि स्टार्टअप्स के लिए कंड्यूसिव एनवायरनमेंट हम इंडिया में कैसे बना सकते हैं, तो उसी पूरे स्टार्टअप इकोसिस्टम को और रॉबस्ट बनाने के लिए हम लोगों ने स्टार्टअप इंडिया इनिशिएटिव को लॉन्च किया था, ताकि हमारे जो बडिंग एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकें। और ये जो फ्लैगशिप स्कीम्स हैं ये आती है हमारे स्टार्टअप इंडिया के अंदर जो जो आती हुए हैं, fund of funds for startup, and ये हमारा स्टार्टअप इंडिया फंडिंग स्कीम है। फिर एक क्रेडिट गारंटी स्कीम भी है स्टार्टअप्स के लिए कि अगर आप लोग लोन लेते हो ना तो गवर्नमेंट थोड़ी सी गारंटी ले लेगी कि आप लोन को चुका दोगे। अब ये जो एस आई एस एफ एस क्या है, ये स्कीम का अनाउंसमेंट जनवरी 2021 में हुआ था, यानी कि जब कोविड का टाइम चल ही रहा था तब। तो हमारा जो डी पी आई आई टी है, department for promotion of industry and internal trade, उन्होंने इसमें 945 करोड़ के आसपास अप्रूव किए थे फॉर 4 ईयर्स, जो कि 2021-22 में स्टार्ट हुआ था कि स्टार्टअप्स को में थोड़ी मदद दी जाएगी। एग्जीक्यूशन एंड मॉनिटरी की बात करते हैं तो इसके लिए डी पी आई आई टी ने एक एक्सपर्ट एडवाइजरी कमेटी बनाई थी जो सारा का सारा एग्जीक्यूशन करेगी और मॉनिटरी करेगी हमारी startup India seed fund scheme का। इनका काम ही ये होगा कि सारे के सारे जो इंक्यूबेटर्स होते हैं उनको सेलेक्ट करना, उसकी प्रोग्रेस को मॉनिटर करना और जो भी नेसेसरी मेजर्स होते हैं उन पर काम करना। अब कौन से कौन से स्टार्टअप्स हैं जिनको यहाँ से पैसा मिल सकता है? एक तो वो स्टार्टअप को ना डी पी आई आई टी के द्वारा रिकॉग्नाइज किया जाएगा, यानी कि its incorporation should not be more than 2 years होगा, यानी कि वो 2 साल से कम का होना चाहिए। फॉर एग्जांपल अभी 2023 का फरवरी चल रहा है ना अगर, तो it should not be beyond 2021 February, उसके बाद का कोई बना हुआ स्टार्टअप होना चाहिए। देन उनको मॉनेटरी सपोर्ट में 10 लाख से ऊपर नहीं मिले होना चाहिए, या तो सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट से पहले कोई पैसा ना मिला होगा तब उनको दिया जाएगा। एंड प्रेफरेंस उन स्टार्टअप को दी जाएगी जो कुछ इनोवेटिव सॉल्यूशंस पर काम कर रहे होंगे, waste management, water management, financial inclusion, education, agriculture, food processing, biotech, health care, energy, इनमें जो स्टार्टअप काम कर रहे होंगे उनको प्रायोरिटी दी जाएगी। ग्रांट्स एंड सपोर्ट, तो इसमें 3600 एंटरप्रेन्योर्स को वाया 300 इंक्यूबेटर्स अगले 4 सालों में मदद की जाएगी। एंड जो भी एलिजिबल इंक्यूबेटर होगा कम्युनिटी के द्वारा सेलेक्ट किया जाएगा, उसको अप टू 5 करोड़ दिए जाएंगे। उसके अलावा एक सेलेक्टेड इंक्यूबेटर्स को ग्रांट भी मिल सकता है 20 लाख तक का for the validation, proof of concept, prototype कैसे डेवलप कर रहे हो, प्रोडक्ट के ट्रायल्स के लिए, उन सब के लिए उनको 20 लाख की ग्रांट मिल जाएगी। देखो ग्रांट वाला वो पैसा होता है जो फिर गवर्नमेंट वापस नहीं लेगी। एक तो होता है ना क्रेडिट देना, लोन देना, ठीक है, ये तो पैसा वापस लेना होता है, बट जब बात की जाती है ना ग्रांट देने की, तो यानी कि ये पैसा फिर आपसे वापस नहीं लिया जाएगा, आपको दे दिया, आप रखो, ऐश करो।
तो what is the need for the seed fund? जो भी हमारे अर्ली स्टेज के जो एंटरप्राइज होते हैं, स्टार्टअप्स होते हैं ना, उनको थोड़ा सा कैपिटल मिल जाता है सर्वाइव करने के लिए, सस्टेन करने के लिए। एंड हमारा जो indian स्टार्टअप सिस्टम है ना, उसमें कैपिटल इनएडिक्वेसी है, पैसे की कमी रहती है in the proof of concept के डेवलपमेंट स्टेज में कि आपको इस स्टार्टअप को रन कर पाओगे इस बात का सबूत भी तो होना चाहिए। आपने जो प्रोडक्ट डेवलप किया है वो प्रोडक्ट कितना वायबल है, मार्केट में चलेगा या नहीं चलेगा। तो उन सब के लिए ना उन लोगों के पास इतना पैसा होता नहीं कि उसको प्रॉपरली मार्केट कर सकें, उसकी अवेलेबिलिटी को शो कर सकें, कंज्यूमर्स के लिए वो एक्सेसिबल बना सकें। तो ये मेक और ब्रेक सिचुएशन होती है, कैपिटल की जो रिक्वायरमेंट होती है उससे उनको बहुत अच्छे बिजनेस आइडियाज़ होते हैं बट काम नहीं कर पाते। एंड बहुत सारे इनोवेटिव बिजनेस आइडियाज़ इसलिए फेल हो जाते हैं क्योंकि उनको इस क्रिटिकल कैपिटल मिल नहीं पाती अर्ली स्टेज पर, है ना, क्योंकि प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट पे काम करना पड़ता है, प्रोटोटाइप को डेवलप करना पड़ता है, प्रोडक्ट के ट्रायल्स लेने पड़ते हैं, मार्केट में एंटर करना पड़ता है, कमर्शलाइज करना पड़ता है, सबके लिए पैसा चाहिए होता है। पैसा नहीं होता तो वो बंद हो जाते हैं। तो दूसरे भी कुछ इनिशिएटिव्स हैं हमारी कंट्री में स्टार्टअप्स को लेकर के, जैसे स्टार्टअप इनोवेशन चैलेंज है, नेशनल स्टार्टअप अवार्ड दिए जाते हैं, रैंकिंग जाती है स्टेट्स के अंदर कि कौन से कौन से स्टेट स्टार्टअप इकोसिस्टम को कितना सपोर्ट करते हैं। हमारा जो शंघाई कॉपरेशन है उसका भी एक फोरम है जो स्टार्टअप्स को सपोर्ट करता है। प्रारंभ करके भी एक, एम, एक समिट वगैरह होता है स्टार्टअप्स के लिए, यंग माइंड्स के लिए, उनको नए आइडियाज़ इनोवेशंस पे काम कराया जाता है। तो हमारे सिविल सर्विस के अंदर देयर वाज दिस क्वेश्चन कि वेंचर कैपिटल का मतलब क्या होता है, 2014 में आया था। तो एक शॉर्ट टर्म का कैपिटल जो इंडस्ट्रीज़ को दिया जाता है, एक लॉन्ग टर्म का स्टार्टअप कैपिटल जो नए एंटरप्रेन्योर्स को दिया जाता है, एक funds provided to the industries at the time of incurring losses, funds provided for the replacement and renovation of industries. तो आंसर है इसका बी, यानी कि वेंचर कैपिटल एक फॉर्म ऑफ फंड होता है नए और ग्रोइंग बिजनेस के लिए। तो वेंचर कैपिटल के साथ फर्म्स को फंडिंग मिल जाती है स्टार्टअप्स वगैरह को इन एक्सचेंज फॉर इक्विटी, यानी कि उनको अपनी कंपनी के कुछ शेयर वगैरह देने पड़ते हैं, और जो इसको पैसे को इन्वेस्ट करता है उनको बोलते हैं वेंचर कैपिटलिस्ट। तो ये टॉपिक्स हैं, न्यूज़ में चलते रहते हैं, ये कभी-कभी स्किप हो जाते हैं, इनको स्किप मत किया करो, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यही इंपॉर्टेंट होते हैं। We have this topic in news, Paris Club. आपके सामने ये मैप है, इस मैप को हम लोग अभी समझेंगे, पहले थोड़ा सा जान लेते हैं थ्योरेटिकली कि Paris Club क्या होता है। तो ये ना मोस्टली जो वेस्टर्न क्रेडिटर कंट्रीज़ है ना, जो कि 1956 से लेकर के बाद में और उसके बाद इन सब ने एक, अ, as a public creditor agree किया था, यानी कि ये एक फॉरम है जहाँ पर ऑफिशियल क्रेडिटर्स होते हैं, वो कुछ पेमेंट की डिफिकल्टीज़ के ऊपर डील करते हैं जो कि डेटर कंट्रीज़ के द्वारा फेस की जाती है। इनका ऑब्जेक्टिव है डेट रिलीफ सॉल्यूशंस में ना कुछ सस्टेनेबिलिटी पर पहुंचना, खासकर उन केसेस में जहाँ पर जो बायलेटरल लोन्स लिए जाते हैं ना दो कंट्रीज़ के बीच में, अगर उसमें कोई सॉल्यूशन नहीं हो पाता, उसे वो रीपे नहीं कर पाते हैं। तो तो Paris Club एक इनफॉर्मल ग्रुप है क्रेडिटर नेशंस का, वो कंट्री जो लोन देती हैं ताकि इंटरनेशनल, अ, आईएमएफ को श्रीलंका का जो डेट है ना उसमें कुछ फाइनेंशियल एश्योरेंस प्रोवाइड करने के लिए। यानी कि श्रीलंका, देखो श्रीलंका पर अभी रिसेंटली मेंस में क्वेश्चन आया था, तो आईएमएफ उसके उप-, फर्दर कुछ उसे श-, सिक्योरिटी देगा, फाइनेंस सिक्योरिटी, उस बात को लेकर के आईएमएफ को ना कुछ एश्योरेंस चाहिए होती है कि भाई कोई तो इस बात की हामी भरे कि श्रीलंका इस लोन को लौटा पाएगा, नहीं लौ-, नहीं लौटा पाएगा। तो ये उनको फाइनेंस एश्योरेंस कौन देगा अब? Paris Club. Paris Club क्या है? ये इनफॉर्मल है, फॉर्मल ग्रुप नहीं है ये। तो श्रीलंका को एश्योरेंस की रिक्वायरमेंट है Paris Club से एंड बाकी भी कुछ क्रेडिटर्स हैं ताकि उनको 2.9 बिलियन का एक बेल आउट पैकेज मिल सके आईएमएफ से, जिस, क्योंकि 2022 में इनका इकोनॉमिक क्राइसिस आया था। अब श्रीलंका का जो इकोनॉमिक क्राइसिस है ये हमारे नेबर कंट्री में है और इंडिया ने इसमें बहुत बढ़ चढ़ के सपोर्ट भी किया था, इसलिए ये क्वेश्चन आपका मेंस में पूछा भी गया था। अब even if it is an informal group, लेकिन ये एग्जाम में था तो इसके मेंबर्स के बारे में थोड़ा आइडिया तो होना ही चाहिए। अब मेंबर्स का आप आइडिया यहाँ मैप से भी लगा सकते हो, तो देखोगे तो यहाँ पर कनाडा है, यूएसए है, then this is like Brazil है और यूरोपियन कंट्रीज है, Russia is part of it, Australia majorly is part of it. तो अगर हम कंट्रीज़ देखते हैं, Australia, Austria, Belgium, Canada, uh, Denmark, Finland, France, Germany, Ireland, Israel भी इसका पार्ट है, जापान भी पार्ट है, Netherlands, Norway, Russia, South Korea, Spain, Sweden, Switzerland, UK and US. तो जो countries other than European, uh, continent की हैं उसके अलावा अगर उनको मार्क कर दें तो बाकी सब ठीक है इसमें। तो ये जो सर्कल में थे they are other than Europe. जो दोनों ये जो 22 मेंबर्स हैं ना, ये मेंबर्स हैं OECD के, organisation for the economic cooperation and development. अब इस एग्रीमेंट्स के अंदर जो होता है ना, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के अकॉर्डिंगली इन्होंने 478 एग्रीमेंट्स पे काम किया था। तो सिंस 1956 ये जो डेट ट्रीट जो फ्रेमवर्क था ना, ये Paris Club एग्रीमेंट्स पे काम करता है। तो इन्होंने वन सिक्स हंड्रेड फोर्टीन बिलियंस का जो ट्रांजेक्शन होता है उसको हैंडल किया था। As per the recent development, Paris group ने में बायलेटरल लेंडिंग ज़्यादा डील की जाती है as per the last century, लेकिन पिछले 20 सालों से चीज़ें थोड़ी सी चेंज हो गई क्योंकि चाइना जो है ना ये वर्ल्ड का bilateral biggest bilateral lender, lender निकल के आया है and China is not part of this group. तो वैसे अगर ये अपने आपस में डील करते हैं वो एक चीज़ होता है। अगर हम श्रीलंका की बात करते हैं तो इंडिया, चाइना, जापान इसके लार्जेस्ट बायलेटरल क्रेडिटर्स रहे थे। तो श्रीलंका का जो डेट था यानी कि जो कर्जा था ना चाइना पर, वो 52% है उसके टोटल बायलेटरल डेट का, 19.5 जापान का है और 12% इंडिया का है। अब इंडिया की क्या पोजीशन रही है इस बायलेटरल नेगोशिएशन में श्रीलंका के साथ? इंडिया ने अपना खुद का एक बायलेटरल नेगोशिएशन किया था श्रीलंका के साथ जनवरी 2023 में, अभी रिसेंटली।
तो हमारे जो indian, अ, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर थे उन्होंने अनाउंस किया था कि हमारा इंडिया ने भी आईएमएफ से बात की थी कि इनको नेसेसरी फाइनेंशियल एश्योरेंस दी जाए, क्योंकि जो हम लोगों ने नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी थी ना उसके तहत श्रीलंका की मदद करने की कोशिश की थी। कुछ मिलते जुलते सवाल आए थे। अभी रिसेंटली 2022 का जो लास्ट ईयर प्रीलिम्स हुआ था उसमें क्वेश्चन आया था रैपिड फाइनेंसिंग इंस्ट्रूमेंट और रैपिड क्रेडिट फैसिलिटी। तो ये भी लैंडिंग के ही कुछ प्रोविजंस होते हैं, बट ये किसके द्वारा दिए जाते हैं? एक था Asian development bank, second IMF, तीसरा यूएनपीएफसीआई और वर्ल्ड बैंक। तो आंसर था इसका बी, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। अब ये आंसर आप डिटेल में अगर पढ़ना चाहते हैं पढ़ सकते हैं। 2020 के अंदर एक सिमिलर सा क्वेश्चन आया था, गोल्ड ट्रांच। इसका मतलब क्या होता है? A loan system of the World Bank, one of the operations of the central bank, a credit system granted by WTO to its members, और a credit system granted by IMF to its members. Answer है इसका डी, आईएमएफ का एक क्रेडिट सिस्टम होता है जो अपने मेंबर्स को दिया जाता है। मेंस में कुछ क्वेश्चंस आए थे जैसे कि in respect of India Sri Lanka relations discuss करो how the domestic factors influence the foreign policy. तो इंडिया श्रीलंका का क्वेश्चन 2013 में आया था एंड अभी 2022 में क्वेश्चन आया था India is an old age friend of Sri Lanka, discuss India's role in the recent crisis in Sri Lanka in the light of preceding statement. तो यू सी कितनी सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं इस तरह के टॉपिक्स के साथ में। हो सकता है कि कल को एक Paris Club पर भी क्वेश्चन आ जाए कि Paris Club जो है वो बोल देगा ये फॉर्मल है बट ये इनफॉर्मल ग्रुप है, तो वो ये कह देगा कि China is the biggest, uh, creditor है, क्योंकि चाइना आज के टाइम में एक इवॉल्विंग इकॉनमी है, कुछ टाइम में शायद यूएस को भी ओवरटेक कर लेगा। तो ये छोटे-छोटे पॉइंट्स कि कौन सा कंट्री क्या है ये याद रखने ज़रूरी होते हैं because they are recently in the news. We have this editorial India US space cooperation from handshake to hug. ये लिखा गया है प्रणव सत्यनाथ की जी के द्वारा। ये तक्षशिला इंस्टीट्यूशन के अंदर एक रिसर्च एनालिस्ट हैं and these view are all his personal. India US का जितना हो सके टॉपिक को कवर करने की कोशिश करा करो, इग्नोर मत किया करो, बिकॉज अगर आप देखोगे ना पिछले 5 से 6 सालों के अंदर आईआर के अंदर जितने भी टॉपिक्स पूछे गए उसमें कहीं ना कहीं यूएस का एंगल ज़रूर यूज़ हुआ था। इसलिए नहीं कि क्योंकि यूएस अपने आप में बहुत मेजर पावर है, इसलिए क्योंकि यूएस है इंपॉर्टेंट इंडिया के लिए। अगर इंडिया चाइना को, अ, काउंटर करना चाहता है तो उसको इंडिया की यूएस की दोस्ती बहुत ज़रूरी है। As long as India US का दोस्त बना रहेगा, चाइना इंडिया पे कभी अटैक करने की कोशिश नहीं करेगा। मेजर अटैक छोटे मोटे करता रहता है बॉर्डर पे, हालांकि हमारे लिए छोटे मोटे भी बहुत नुकसानदायक होते हैं और एक एक व्यक्ति की जान भी चली जाती है हमारे सोल्जर्स की, तो बहुत पेनफुल होता है। बट चाइना कभी मेजर अटैक नहीं करेगा कंसिडरिंग कि, अ, यूएस इंडिया का बहुत सपोर्ट कर रहा है। तो यूएस इसलिए यूपीएससी बार पिछले छः सात सालों से ऐसे हर क्वेश्चन में कहीं ना कहीं यूएस का एंगल होता ही है। तो इंडिया, अ, मैंने आपको कहा एडिटोरियल्स हम लोग वर्ड टू वर्ड पढ़ेंगे सारे। अब कुछ आज के आर्टिकल ऐसे में सिर्फ, अ, वो भी है, मतलब डेटा है, तो वो मैंने आपको हाईलाइट कर दिया है। तो डेटा एक है हमारा सर्विस सेक्टर का, अभी पढ़ेंगे आगे, उसमें सिर्फ डेटा नोट डाउन कर लेना, बट ये वाला जो एडिटोरियल है will go line to line.
इंडिया और यूएस एग्री कर रहे हैं स्पेस कोलैबोरेशन को लेकर बहुत सारे एरियाज़ में। हमारा एक initiative on critical and emerging technologies का लेकर के we are working on human space exploration और कुछ कमर्शियल स्पेस पार्टनरशिप के ऊपर। तो एट्थ मीटिंग हुई थी रिसेंटली इंडिया और यूएस के civil space joint working group की, जो कि थर्टी से थर्टी फर्स्ट जनवरी को हुई थी। नवंबर 2022 के अंदर यूएस ने अपना आर्टेमिस प्रोग्राम पे काम करना स्टार्ट किया था, उसको किक ऑफ किया था एंड उन्होंने एक ओरायन स्पेसक्राफ्ट लॉन्च किया था towards the moon and plan था उसको वापस सेफली अर्थ पे लेके आना। इंडिया भी इसको अपने एक एम्बार्क की तरह देख रहा है क्योंकि इंडिया 2024 के अंदर अपना पहला ह्यूमन स्पेस फ्लाइट लॉन्च करने वाला है। तो दोनों कंट्रीज़ ने बहुत ही सिग्निफिकेंट स्टेप्स लिए हैं प्राइवेट सेक्टर को भी ऐड करने के। इसके अलावा दोनों ही कंट्रीज़ अपनी पॉलिसीज़ एंड प्रोग्राम्स पे काम करना चाहते हैं आने वाले अगले दस सालों के अंदर। तो इस मामले में तो यूएस और इंडिया की कोलैबोरेशन जो है काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड है एंड इंडिया बहुत सारी टेक्नोलॉजीज़ और एक्सपर्टीज़ ले सकता है इस तरह के स्पेस फेयरिंग, यानी कि यूएस जिस तरीके से एडवांटेज मतलब एडवांस में काम कर रहा है स्पेस टेक्नोलॉजी में, तो यूएस इंडिया के साथ कोलैबोरेट करके दोनों बेहतर हो पाएंगे। लेकिन इतना भी स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं है, बहुत सारे हमारे पास स्ट्रक्चरल फैक्टर्स की लिमिट है जिसके कारण इंडिया और यूएस कुछ शॉर्ट टर्म पर ही कोलैबोरेट कर पाएंगे। तो देखते हैं मिसमैच कहाँ पर है हमारे इंटरेस्ट के अंदर, कैपेबिलिटीज़ के अंदर। जो पहला स्ट्रक्चरल फैक्टर है ना, जो हमारी लॉन्ग टर्म की कॉपरेशन को लिमिट करेगा, वो है हमारे दोनों नेशन के इंटरेस्ट को लेकर के। जैसे कि यूएस ने कमिट किया था कि वो मून पर जा रहा है and this time to stay there for a long time, लंबे समय तक रुकेगा वहाँ पर। हालांकि यूएस और उसके पार्टनर्स ने इस बात को लेकर के कोशिश की थी, उन्होंने स्ट्रेस डालने की कोशिश की थी कि लोअर अर्थ ऑर्बिट के अंदर अपनी कैपेबिलिटीज़ को मेंटेन करना कितना इंपॉर्टेंट है, बट उनके जो एम्बिशंस है ना यूएस के, वो मून के ऊपर ज़्यादा हैं। इसी रिगार्ड के अंदर जो आर्टेमिस प्रोग्राम है, आर्टेमिस अकॉर्ड्स है और बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन का जो national cislunar science and technology strategy है ना, उसमें उन्होंने बात की थी कि अमेरिका के क्या एम्बिशंस होने वाले हैं बियॉन्ड द अर्थ ऑर्बिट्स। वहीं पर इंडिया की जो साइंटिफिक कम्युनिटी है ना, वो काम कर रही है हमारी नेशनल कैपेबिलिटी को अंडर दी अर्थ ऑर्बिट्स पे काम करने के लिए। इसरो ने पिछले साल हर साल के अंदर दस से कम लॉन्च करता है। हमारा जो गगनयान का ह्यूमन स्पेस फ्लाइट प्रोग्राम है ना, वो हमारी ह्यूमन प्रेजेंस को सस्टेन करने के लिए हमारा एक बड़ा लॉन्ग टर्म का स्टेप होने वाला है। तो this is not to say कि इंडिया जो है वो मून और मून के बियॉन्ड काम नहीं करना चाहता, लेकिन इंडिया के भी राइट now जो टॉप प्रायोरिटी है ना, वो है हमारी सेटेलाइट की इंक्रीमेंट करना, उसको सब्सटेंशियली इंक्रीज करना एंड हमारी जो अर्थ ऑर्बिट्स के अंदर कैपेबिलिटीज़ है ना, उनको बेहतर करना, ताकि हम लोग चाइना जैसे कंट्री के साथ मैच कर सकें। अब जो एसिमेट्री है हमारी कैपेबिलिटीज़ के अंदर, वो हमारा सेकेंड स्ट्रक्चरल फैक्टर बनता है इंडिया यूएस की कॉपरेशन में, क्योंकि यूएस के पास ना highest number of registered satellites in space की, उनके पास बहुत सारे लॉन्च व्हीकल्स भी हैं जो कि कमर्शियल भी हैं और नेशनल सिक्योरिटी के भी हैं। अगर हम लोग उनकी प्राइवेट सेक्टर की बात करते हैं ना, तो स्पेस एक्स जो कि एलन मस्क की कंपनी है, उन्होंने ऑलमोस्ट सिक्सटी वन लॉन्च किए थे दो हज़ार बाईस के अंदर। वो इतने ज़्यादा था कि किसी भी दूसरी कमर्शियल एंटिटी या फिर किसी इवन दूसरी कंट्री के द्वारा भी नहीं किए गए थे।
तो अमेरिका का जो प्राइवेट सेक्टर है ना, उसमें बहुत सारे चैलेंजेस भी देख रहे हैं वो लोग, and they are also, uh, replacing the international space station by 2030। तो उसमें बहुत सारे छोटे-छोटे स्टेशन लगाए जाएंगे। अब इंडिया के लिए भी यहाँ पर एक बड़ी कैपेसिटी वाला चैलेंज आता है। हमारे पास ओवरऑल ही 60 सैटेलाइट्स हैं ऑर्बिट के अंदर, और हम लोग एनुअली डबल डिजिट के लॉन्च कर ही नहीं सकते, यानी कि 10 से कम लॉन्च ही कर सकते हैं। indian गवर्नमेंट ने प्राइवेट सेक्टर के लिए अपना जो, अ, पूरा, अ, सेक्टर, ये स्पेस इंडस्ट्री को 2020 में लॉन्च ओपन किया था, जब हम लोगों ने आत्मनिर्भर भारत की बात की थी उस टाइम पर ओपन किया गया था। तब से, अ, यूएस जो एक्सटेंसिवली, अ, काम कर रहा है स्पेस कॉपरेशन के लिए, और उसके कुछ टेक्निकल इंसेंटिव्स में वो इंडिया के साथ भी काम करना चाहता है। अब कंसिडरिंग ऑल दिस प्रॉब्लम्स, इन सब डिसएग्रीमेंट्स को देख करके कैसे दोनों के दोनों स्पेस सेक्टर के अंदर और बाकी सेलेस्टियल बॉडीज़ के साथ अपना कोलैबोरेशन कम कर पाएंगे, कोई कोलैबोरेशन बढ़ा पाएंगे। कुछ नोबल सॉल्यूशंस की बात की गई थी। जो स्टैंडर्ड सॉल्यूशन है वो है कि लॉन्ग टर्म की कॉपरेशन की जाए, है ना, अकेडमिक्स में, प्राइवेट सेक्टर में और स्टेट वाली एंटिटीज़ में, दोनों कंट्रीज़ के। एंड इसके बाद हम लोग कोलैबोरेट कर सकते हैं। हमारे कुछ हाईली स्पेशलाइज प्रोजेक्ट्स भी हैं, जैसे कि निसार है, नासा इसरो का सिंथेटिक अपर्चर रेडार वाला, ऐसे प्रोजेक्ट्स पे और काम कर सकते हैं। लेकिन ये जो सॉल्यूशंस है ना, ये लॉन्ग टर्म है बट स्लो है, और हमारे न्यू स्पेस एज के लिए पूरे तरीके से ये सूटेड भी नहीं है, क्योंकि हमारी जो डिप्लोमेसी है ना वो अभी भी बहुत सारे टेक्नोलॉजिकल इनोवेशंस के डेवलपमेंट के रेट के साथ मैच नहीं कर पा रही है। तो इंडिया और यूएस को ना कुछ नोबल सॉल्यूशंस निकालने पड़ेंगे इस न्यू स्पेस एज में आपस में पार्टनरशिप करने के लिए। उसमें एक तरह का कॉपरेशन हो सकता है between state and the private entities, ठीक है, जो कि रिसेंट मीटिंग में बात की गई थी। एक कन्वेंशन हुआ है about the, uh, American and then Indian aerospace companies का, कि वो लोग नासा का और जो ये नासा का जो commercial lunar payload services programme है ना, उसके साथ और फर्दर कोलैबोरेशन करेंगे। इस तरह के अरेंजमेंट्स हम लोग फर्दर कर सकते हैं। इंडिया अपने एस्ट्रोनॉट्स भेज सकता है ट्रेनिंग के लिए अमेरिका की प्राइवेट कंपनीज में, ताकि इंडिया की राइट now जो रशिया पे डिपेंडेंस है ना वो कम हो सके और इंडिया अपना खुद का एस्ट्रोनॉट ट्रेनिंग सेंटर बना सके। तो अभी जो हमारा गगनयान मिशन जो होने वाला है 2024 में, उसमें जो हमारे एस्ट्रोनॉट्स की ट्रेनिंग की जा रही है वो रशिया में की जा रही है। बट इंडिया अगर प्राइवेट कंपनीज जो अमेरिका की उनके साथ कोलैबोरेट करेगा तो एक तो रशिया पर डिपेंडेंस कम हो जाएगी, दूसरा हम लोग अपने ऊपर भी और, क्योंकि यूएस हमको सपोर्ट ज़्यादा करेगा इन कंपैरिजन टू रशिया। दूसरा जो नोबल अरेंजमेंट किया जाता है would be, would be about the consortium जो कि गवर्नमेंट के द्वारा लीड किया जाएगा, that is new space India limited. तो ये प्राइवेट कंपनीज को इन्वॉल्व कर सकता है यूएस के अंदर। तो ये कुछ चीज़ें थी, बहुत छोटा था ना क्योंकि इसमें ज़्यादा कुछ था नहीं, बट ये ज़रूरी है इंडिया यूएस के स्पेस कॉपरेशन पे देख can be a mains question based on this, from handshake to hug, यानी कि, अ, कोलेब्रेशंस कहाँ कहाँ पर हैं और अचीवमेंट्स कहाँ कहाँ पर हैं, एंड फर्दर हम लोग चैलेंजेस भी एड्रेस कर सकते हैं इसमें चाहें तो। So this was the topic. Editorial है हमारे पास, what are micro LED displays and why is Apple shifting to it.
तो पहले वाली जो स्क्रीन डिस्प्ले की टेक्नोलॉजी थी उससे डिफरेंट कैसे है ये माइक्रो एलईडी, और क्यूपर्टिनो की जो बेस्ड कंपनी यानी कि एप्पल की बात की जा रहा है वो इस टेक्नोलॉजी में डेब्यू करने वाले हैं, इनके बाकी कौन से कौन से प्रोडक्ट्स हैं। तो एप्पल अभी शिफ्ट कर रहा है, क्योंकि एप्पल अभी तक क्या कर रहा था, डिस्प्ले टेक्नोलॉजी में ओ एल ई डी का इस्तेमाल कर रहा था, ऑर्गेनिक लाइट एमिटिंग डायोड का। अब वो शिफ्ट कर जाएगा माइक्रो एलईडी के डिस्प्ले के ऊपर, और ये टेक्नोलॉजी के अंदर एप्पल का एक बड़ा ट्रांजिशन होने वाला है। माइक्रो एलईडीज़ क्या होते हैं, तो जो कॉन्सेप्ट है माइक्रो एलईडी का वो होता है सफ़ायर। तो सफ़ायर अपने आप से शाइन कर सकता है फॉर एवर, ऑलराइट। एक माइक्रो एलईडी स्क्रीन के अंदर इस तरह के स्मॉल और स्ट्रॉन्ग लाइट को फिर एम्बेड किया जाएगा, फिल किया जाएगा, एंड इसमें बहुत सारे इंडिविजुअल लाइट एमिटिंग डायोड यानी कि एलईडीज़ लगाए जाएंगे। सैमसंग जो कि ऑलरेडी माइक्रो एलईडी के अंदर एक पायनियर है, यानी कि पायनियर मतलब अग्रणी नेता रहा है, काफ़ी टाइम से इस पर काम कर रहा है, उन्होंने एक वीडियो में बताया था कि माइक्रो एलईडी के अंदर ना वो एक small as small as cutting a centimetre of a hair into 200 smaller pieces. तो आपका जो बाल होता है ना, एक सेंटीमीटर तक का बाल, इसको आप फर्दर और 200 पीस में, 200 स्मॉल पीसेस में कट कर दोगे ना, तो उतने छोटे-छोटे एलिमेंट्स को वो लोग यूज़ करेंगे, ठीक है। अब हर एक जो ये माइक्रो एलईडी होगा ये सेमीकंडक्टर होगा, इसको इलेक्ट्रिसिटी के सिग्नल्स आएंगे, वंस ये सारे के सारे गैदर हो जाते हैं तो एक मॉड्यूल बन जाता है, और ऐसे बहुत सारे मॉड्यूल्स को हम इकट्ठा करते हैं तो एक स्क्रीन बना लेते हैं। This is how this micro LED technology is working. तो एप्पल क्या करने वाला है 2024 में ना, नेक्स्ट ईयर अपने कुछ वॉच घड़ी जो होती है इनके स्मार्ट वॉच के मॉडल्स निकालेगा, वहाँ पर ये टेक्नोलॉजी का पहली बार इस्तेमाल करेगा, एंड बाद में फिर आईफोन और मैक में भी इनको ऐड करना स्टार्ट कर देगा। तो इस टेक्नोलॉजी को अगर आप इंट्रोड्यूस कर रहे हो तो हर बार जब भी टेक्नोलॉजी आती है ना, कुछ ना कुछ एडवांटेज के साथ आती है। तो ये वाली स्क्रीन ज़्यादा ब्राइट हैं, इनका कलर रिप्रोडक्शन बेहतर है, इनके व्यूइंग एंगल्स बेहतर हैं, इनकी स्केलेबिलिटी बहुत लिमिटलेस है, रेजोल्यूशन फ्री है, बेजल फ्री है, रेशियो फ्री है और इवन साइज़ फ्री भी है, यानी कि प्रैक्टिकल यूज़ के लिए इनको रीसाइज़ किया जा सकता है। तो ये इंडिविजुअली रेड, ग्रीन और ब्लू कलर्स को प्रोड्यूस करती हैं एंड जो इलेक्ट्रॉनिक कंपनी करंटली इसमें वर्ल्ड की मोस्ट एडवांस मैन्युफैक्चरर हैं, उन्होंने अपना खुद का एक वर्जन निकाला हुआ है माइक्रो एलईडी का टीवीज़ के लिए। सैमसंग और एलजी का डिस्प्लेस जो हैं वो इवॉल्व हुए हैं विद ब्राइटर OLED panels पिछले कुछ दो सालों में, लेकिन बात की जाए अगर माइक्रो एलईडी की प्रोमिसेस की तो वो अभी it is even greater luminance without the panel. तो सैमसंग भी माइक्रो एलईडी के साथ डिस्प्लेज के साथ आया था, उन्होंने up to 4000 nits of peak brightness को लेकर के बात भी की थी। अभी जो नई टेक्नोलॉजी है ये एप्पल, देखो वर्ल्ड के अंदर टेक्नोलॉजी के मामले में ना तो Apple and Samsung they are rivals, ठीक है। बट अभी क्या है ना, ये जो नई टेक्नोलॉजी एप्पल के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, तो राइट now जो एप्पल के पास जो स्क्रीन के जो डिज़ाइन वगैरह आते हैं ना वो इंपोर्ट करता है, ठीक है, सैमसंग से, एलजी से, जापान डिस्प्ले इनकॉर्पोरेशन से, शार्प कॉरपोरेशन, बीओई टेक्नोलॉजी से। अब एप्पल जब ये नई डिस्प्ले डेवलप करेगा ना तो इन टेक्नोलॉजिकल कंपनीज़ के ऊपर वो अपने रिलायंस कम कर देगा, अपनी निर्भरता कम करेगा।
राइट now Apple ने क्या किया कि अपने एप्पल ने पहले अपने मैक के अंदर ना इंटेल के चिप यूज़ करता था। तो आप लोग देखो कि 2021 से इन्होंने M1 और M2 के चिप्स पे काम करना स्टार्ट किया। ये एप्पल की खुद की चिप्स हैं, प्रोसेसिंग चिप्स हैं। तो ये अपना इन हाउस डिज़ाइन पे काम करना चाह रहा है। अब वो डिस्प्लेस भी अपने खुद के बनाएगा ताकि इस मार्केट के अंदर वो अपनी डिवाइसेस को अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सके और अपने सप्लाई चेन पर एक बेहतर कंट्रोल बना सके, ताकि अपने प्रोडक्ट की अवेलेबिलिटी के लिए उनको दूसरों पर डिपेंड ना होना पड़े। इसके कारण उनके डिले भी कम हो जाएंगे। 2014 में एप्पल ने इस पर काम करना स्टार्ट किया था। एक, अ, कंपनी थी, उसका नाम था लक्स व्यू। उन्होंने इसको एक स्टार्टअप को उन्होंने, अ, परचेज़ कर लिया था एंड तब से इनकी टीम इस पर काम कर रही है। अब इसमें चैलेंजेस क्या आते हैं? एक तो कॉस्ट इसकी हाई है, टेक्निकल चैलेंजेस होते हैं। तो एप्पल इसमें 2024 तक इसको पोटेंशियली रोल आउट कर देगा एंड फिर देखते हैं। उसके अलावा ये कुछ नए डिवाइसेस के अंदर एक लिमिटेड सप्लाई भी स्टार्ट कर सकते हैं इस ट्रांजिशन पीरियड के अंदर। तो एप्पल अल्ट्रा वॉच आएगी 2024 के अंदर, उसमें ओ, अ, माइक्रो एलईडी स्क्रीन का, स्क्रीन का इस्तेमाल किया जाएगा। फिर फर्दर आईफोन, आईपैड, मैक वगैरह में इसका इस्तेमाल किया जाएगा। तो ये नई टेक्नोलॉजी थी और नई टेक्नोलॉजी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमेशा इंपॉर्टेंट होती है। That's why we have covered this thing. We have this small article, the demand for a greater Tripura land by the Tipra Motha. अब ये कोर आइडियोलॉजिकल डिमांड आई कहाँ से है? Tipra indigenous progressive religions alliance Motha की, जिसके कारण त्रिपुरा के अंदर एक लार्जर पॉलिटिक्स बहुत इंपैक्ट हो रही है और ये how is it creating tensions. जो न्यूएस्ट पॉलिटिकल पार्टी है ना त्रिपुरा की, जिसका नाम है तिपरा, तिपरा की फुल फॉर्म है Tipra indigenous progressive religions alliance, 2019 में आई थी। इसको स्टार्ट किया था प्रद्योत विक्रम माणिक्य देबर्मा के द्वारा, जो कि त्रिपुरा के लास्ट किंग के बेटे थे। एंड उन्होंने बात की हम लोग ग्रेटर त्रिपुरा लैंड्स चाहते हैं। इनकी डिमांड यही आई थी। एंड, uh, पहली बार जो, जो इलेक्टोरल पॉलिटिक्स हुए थे ना त्रिपुरा के tribal areas autonomic district council के 2021 के अंदर, जहाँ पर इस पार्टी को 28 में से 18 के आसपास सीट्स मिली थी, तब से इन्होंने अपनी इस डिमांड को मार्केट में रखना स्टार्ट किया था। तो क्या है ये ग्रेटर त्रिपुरा लैंड ना, जिसके ऊपर ये लोग काम करना चाहते हैं? तो तिपरा मोथा की कोर आइडियोलॉजिकल डिमांड ही यही है कि हमको अपना एक अलग एरिया चाहिए। इन्होंने अपना एक विजन डॉक्यूमेंट निकाला था लास्ट वीक। उन्होंने कहा था कि, अ, एक कमिटेड, अ, वो चाहते हैं, एक परमानेंट सॉल्यूशन चाहते हैं अपने इंडिजिनस पीपल का जो अधिकार है उनको होल्ड करने के लिए। तो उन्होंने कहा था कि यहाँ पर एक नए स्टेट के अंदर वो 19 इंडिजिनस ट्राइब को ऐड करेंगे त्रिपुरा का, as per the article 2 and article 3 of the Indian constitution. तो आर्टिकल 2 एंड आर्टिकल 3 हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में पार्ट 1 में आता है। जनरली वहाँ पर इंडिया और उसके स्टेट्स एंड उन सब यूनिट एंड टेरिटरीज वगैरह के बारे में हम लोग बात करते हैं। तो इसी के अंदर उन्होंने कहा था कि, अ, they will go beyond this T T A A D C area, जो एडवाइजरी, अ, डिस-, जो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है ना, उसके एरियाज के बियॉन्ड जाएंगे, कुछ और भी विलेजेस को ऐड करेंगे जहाँ पर तिपरासा, जो कि त्रिपुरा के इंडिजिनस लोगों को बोलते हैं, बहुत लार्ज अमाउंट में रहते हैं, उन गाँवों को भी ऐड किया जाएगा। एंड तिपरासा के अलावा भी बाकी रीजन्स के अंदर जहाँ लोग होते हैं उनके लिए टास्क फोर्स सेटअप की जाएगी कि इन लोगों को linguistic, cultural, social, economic development के लिए सबको साथ में लेके आया जाए।
तो इनकी जो कोर आइडियोलॉजी है वो है नेशनलिज्म को लेकर के, and leadership of the Motha has been careful not to project itself as an of the tribal, by the tribal, for the tribals only party. तो उन्होंने कहा था कि मीडिया के साथ जब भी बात की थी कि पार्टी बहुत इंक्लूसिव है एंड जो नॉन ट्राइबल पॉपुलेशन है उनको भी ये लोग ऐड करेंगे। इस डिमांड की शुरुआत कहाँ से होती है? तो बेसिकली क्या होता है, 2009 के अंदर indigenous people front of Tripura थे, उन्होंने भी ऐसी ही डिमांड की बात की थी, तो उसी डिमांड को दोबारा से रिहैश किया गया है। मोथा के जो लीडर हैं जगदीश देबबर्मा, वो डिसएग्री करते हैं। उन्होंने कहा कि जो अर्लियर त्रिपुरा लैंड की डिमांड थी ना, वो थी एक अलग स्टेट बनाने की for the tribal population of Tripura, T T A D से अलग बनाने की। प्रेजेंट की जो डिमांड है वो टी टी ए डी सी के एरिया के बियॉन्ड जाने की है और इसके अंदर एटलीस्ट 36 विलेजेस और ऐड किए गए हैं जहाँ पर ट्राइबल पॉपुलेशन 20 से 36% तक है। तो this in no way would exclude the 9%। उन्होंने कहा कि 9% को हम लोग एक्सक्लूड नहीं करेंगे, मुस्लिम पॉपुलेशन को भी, एंड जो मेजोरिटी हिंदू पॉपुलेशन है इसके साथ में। उन्होंने कहा कि 1941 का यानी इंडिपेंडेंस से पहले जो सेंसस हुआ था ना, जो पॉपुलेशन थी ट्राइबल्स और नॉन ट्राइबल की वो 50-50 थी, लेकिन जो नेक्स्ट, अ, पॉपुलेशन सेंसस हुआ था ट्राइबल की पॉपुलेशन कम हो गई थी 37% तक, क्योंकि बहुत सारे रिफ्यूजीज आ गए थे ईस्ट पाकिस्तान से। इन्होंने कहा 1950 से 1952 तक तकरीबन 1.5 लाख रेफ्यूजीज आए थे जो त्रिपुरा के अंदर शेल्टर के लिए आए थे, शरण के लिए आए थे। जो, अ, इस कारण के रिफ्यूजीज़ के कारण बहुत सारे डिफरेंसेस आ गए थे, कन्फ्लिक्ट हुए थे ट्राइबल्स और नॉन ट्राइबल्स में नाइनटीन एटीज़ में बहुत ज़्यादा। इसके कारण हथियारों को लेकर के भी लोगों ने हथियार ले लिए थे हाथ में और इंसर्जेंसीज हो गई थी। फिर डिमांड आती है एक ऑटोनमस रीजन की, एक सेपरेट स्टेटहुड की, एंड क्योंकि जो सॉवरेनिटी, उनकी जो संप्रभुता थी और जो उनकी आज़ादी थी, इंडिपेंडेंस, वो मेटामॉर्फाइज हुई थी। मेटामॉर्फाइज मतलब होता है which evolves, which changes with time. तो how is this affected Tripura, and इसके कारण कंसिडरेबली काफ़ी पोलराइज हो चुका है, एंड ट्राइबल्स की और नॉन ट्राइबल्स की जब से इसकी डिमांड हुई है तो रिलेशनशिप भी काफ़ी अनईजी चल रही है। उन्होंने नवंबर में काफ़ी मैसिव रोड शो भी किया था और उन्होंने कहा था कि this is one of the largest political mobilisation of tribals in the state. तो ये कुछ डिमांड उठ रही है ग्रेटर त्रिपुरा लैंड को लेकर के, जिसको हम लोगों ने ध्यान रखना है। ऐसी चीज़ों के आपको एग्जाम्पल लिखने होते हैं, जैसे important for G S two also, G S three also. ये एक छोटा सा आर्टिकल है, service firms on the recovery path, manufacturing is still a concern. इसमें ना आपको पूरा पढ़ना नहीं है क्योंकि इसमें सब चार्ट एंड डेटा ही है, तो जो हाईलाइट मैंने किया ना बस वो डेटा नोट डाउन कर लेना। और ऐसे पूरे की समरी ना इस स्टार्टिंग की 4-5 लाइनों में ही है। जो शेयर है ना अर्बन कंज्यूमर्स का, हु आर पेसिमिस्टिक, पेसिमिस्टिक मतलब होता है जो नेगेटिव थिंकिंग करते हैं about the Indian economy, it continue to decline in January 2023, though more than half of them said the situation has worsened compare to an year ago. हुआ क्या, आरबीआई ने एक सर्वे किया था, उसमें पता चला था 19 मेजर सिटीज़ में, अ, 2 जनवरी से 11 जनवरी तक, तो उनको बोला गया था कमेंट करो कि क्या परसेप्शन है कंट्री का इकोनॉमिक सिचुएशन के ऊपर। तो 52% ने कहा कि ये वर्स हो गया, यानी कि पहले से ज़्यादा ख़राब हो चुकी है परिस्थितियाँ।
ऑल राइट, चार्ट 1 भी यहाँ पर बताता है कि 49.9 पर यानी कि ऑलमोस्ट 50% जो रिस्पोंडेंट्स थे ना वो कंट्री के अंदर जो एम्प्लॉयमेंट का सिनेरियो, रोज़गारी का जो, अ, पूरा मसला है ना, उसको लेकर के बहुत पेसिमिस्टिक है। पेसिमिस्टिक एक तो होता है op-, अ, ऑप्टिमिस्टिक कि you are very positive, you are hopeful, एक होता है pessimistic, you are not hopeful, you are not positive. तीसरे चार्ट में उन्होंने बताया कि ऑलमोस्ट 30% ऐसे लोग थे they were pessimist about their current income levels. उनको अपनी इनकम लेवल्स को लेकर के भी बहुत नेगेटिविटी थी कि फ्यूचर में इंक्रीज नहीं होगा, इकोनॉमिक सिचुएशन ख़राब है। कुछ पॉजिटिव नंबर ऑफ पॉइंट्स थे about the to a higher share of companies recording increase in turnover and vice versa. तो कुछ कंपनीज के शेयर वगैरह के अंदर इंप्रूवमेंट देखने को मिली थी। एंड उस चार्ट से भी पता चला था कि जो रिकवरी होगी in the turnover of both service and infrastructure sectors, right. Then we have this, फिर बात आती है demand for loans in the agriculture, manufacturing, retail sector, उसमें एक डाउन टर्न देखने को मिला था एंड एक मेजर अपटिक देखने को मिला था सर्विस सेक्टर के अंदर और इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर। तो बस ये कुछ फैक्ट, ये पॉइंट वाली चीज़ें थी जो आप एग्जाम में लिख सकते हैं। बाकी ये सब जिन्होंने चार्ट एक्सप्लेन किया हुआ, सारे चार्ट आपके लिए ज़रूरी नहीं होते हैं। Just note down these highlighted ones and that is all for you. Ethics के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हम लोग कर रहे हैं, 2016 का पेपर चल रहा है हमारा एंड हम लोग केस स्टडीज़ कर रहे थे। 6 केस स्टडीज़ होती हैं, 2 हम लोगों ने ऑलरेडी कवर कर ली थी, आज हम लोग 2 और करेंगे। तो बीच में एक दिन न्यूज़पेपर नहीं आ पाया था, तो इट वॉज प्लान्ड कि ये लास्ट की जो 2 थी वो थर्टीन ऑफ फेब को हो जाएंगी, बट मुझे लगता है कि ये लास्ट की जो 2 थी ना वो शिफ्ट होकर के 13 को नहीं, कल मैं पेपर ख़त्म कर दूंगा 2016 का एंड नेक्स्ट डे हम लोग 2017 का पेपर स्टार्ट कर देंगे। तो चलते हैं हम लोग अपनी सेकंड लास्ट, सॉरी थर्ड लास्ट और फोर्थ लास्ट केस स्टडीज़ को कवर करते हैं। पहले केस स्टडी को पढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 11 है हमारे पास, 20 नंबर का है हमारा ये सवाल और 250 वर्ड्स में लिखना है, यानी कि हमें 4 पेज मिलेंगे। क्वेश्चन है, suppose you are an officer in charge of implementing a social service scheme to provide support to the old and the destitute women. An old and illiterate women, woman comes to you to avail the benefits of the scheme. However, she has no documents to show that she fulfills the el-, eligibility criteria. But after meeting her and listening to her, you feel that she certainly needs support. Your enquirers also show that she is really destitute and living in a pitiable condition. You are in dilemma as to what to do. Putting her under the scheme without necessary documents would clearly be violation of the rules. But denying her the support would be cruel and inhuman. तो परिस्थिति ये है कि आप एक सोशल स्कीम को इम्प्लीमेंट करने के लिए जिम्मेदार हो, आप ऑफिसर इंचार्ज हो। एक महिला आती है जो वृद्ध भी है और डेस्टिट्यूट भी है, अपने जीवन में किसी तरह की दरिद्रता से गुजर रही है, तो उसको स्कीम के बेनिफिट लेना चाहती है, लेकिन उसके पास कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है, ठीक है, और जिसके कारण उसकी एलिजिबिलिटी का पता चल पाए। लेकिन उससे मिलकर आपको ऐसा महसूस हुआ कि इसको सपोर्ट की रिक्वायरमेंट है। जो आपके जांच करता है उन्होंने भी पता लगाया कि हाँ वो सच में बहुत दरिद्र जीवन जी रही है, उसकी सिचुएशन बहुत ख़राब है।
अब आपके सामने दुविधा है, धर्म संकट है, करो क्या? अगर उसको स्कीम के अंदर डालोगे तो आप अपने स्कीम के नियमों का उल्लंघन करोगे, अगर आप उसको स्कीम का फ़ायदा नहीं देते हो तो बहुत हद तक वो एक इनह्यूमन हो जाएगा, है ना। तो कैसे आप इस चीज़ को हैंडल करोगे? तो ए कंपोनेंट है यहाँ पर हमारे क्वेश्चन का, can you think of a rational way to resolve the dilemma? क्या आप ऐसा कोई रैशनल तरीका ढूंढ सकते हो इसको रिजॉल्व करने के लिए? एंड बी में उसने पूछा उसके रीज़न भी बता दो कि आप जो भी करोगे, जो भी आप डिसीजन लोगे वो वैसा क्यों लेने वाले हो। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। तो केस है हमारे पास, ये वाला जो केस बनता है ना, this, uh, is from the ethics and human interface का जो आपका सिलेबस में पार्ट है ना, और उसमें भी सुपर एरोगेशन का जो टॉपिक होता है, सुपर एरोगेशन मतलब actions that go beyond the call of duty. अब इस, uh, केस स्टडी के अंदर कुछ फैक्ट्स और डायलेमाज है, पहले हम लोगों ने वो नोट डाउन किए। Compassion in public service, citizen centricity of administration, out of the box thinking among admins, special case of, uh, weaker section and the supererogation versus duty based governance. तो ये डायलेमाज वगैरह भी हैं। आगे देखते हैं, while it is important that the beneficiaries who are not eligible for the welfare benefits under a particular government scheme, they are weeded out to ensure less pilferage, it is much more important to not exclude any deserving candidate for whom the scheme is meant. In this case, one fact which comes out clearly is that the old lady is a destitute poor woman. She deserves government care and support. Mere absence of documents to prove her eligibility should not be a hindrance to her welfare rights. Okay, तो आपकी अप्रोच क्या होगी? Firstly, to ensure her immediate well-being, I will contact NGOs or any government organization working in the field of geriatric care. यानी कि वृद्धों की सहायता के लिए गवर्नमेंट की कोई स्कीम होगी या फिर एन जी ओज होंगी, उनको पहले उनके इमीडिएट वेलबींग पे काम करना, बिकॉज वो अभी बहुत पिटेबल कंडीशन में है। If available, I will contact the old age home in the district for the same. Secondly, as the basic inquiry has already been done and it's proven that she is really in need, I will ask for any other supporting documents if available. I will get her enrolled for the Aadhaar card. अगर आधार कार्ड नहीं बना तो पहले उसका आधार कार्ड बनवाया जाएगा, वोटर कार्ड उसका बनवाया जाएगा, ताकि इसका ये जो प्रोसेस है इसको पूरे को एक्सपेडाइट किया जा सके। Now as part of the supererogatory action, यानी कि going beyond the duty, I will try to ensure her emotional well-being for finding a family who is willing to adopt senior citizens in the old age home. ऐसे परिवार होते हैं जो सीनियर सिटीजन्स को अडॉप्ट कर लेते हैं, ये आपको ढूंढना पड़ेगा। देखो ये परिस्थिति एक्चुअल में आपके पास आएंगी आगे जब आप बन जाओगे ना officer. This is exactly how you have to deal with the situations. To get her, I will get her registered under the scheme as soon as the basic documents required are ready. अब लॉन्ग रन के अंदर मैं एक डिस्ट्रिक्ट वाइड ड्राइव लॉन्च करूंगा ये आइडेंटिफाई करने के लिए कि वो कौन-कौन एलिजिबल बेनिफिशरीज है जिनको एक्सक्लूड किया गया है। फिर अपने कारण, अपने रीज़न देने आपको। रीज़न ये है, it is not only a public duty but the directive principle of state policy under article 47 to ensure the wellbeing of citizens.
Compassion with the weaker sections is essential for good governance. It will strengthen geriatric care in the district. Senior citizens are integral part and assets of the Indian society. Their effective care is, is essential. Hence, despite this not being part of my duty, I will take the mentioned steps in line with the principle of supererogation. एक पेज और बचा है अभी, तो फ्लो चार्ट बना देते हैं। Supererogatory action leads to going beyond the mandatory duty, which means you ensure ethical handling of the case, and in the end you ensure democratic attitude and good governance. Lack of government, अभी यहाँ पे पूरा कंक्लूड कर देते हैं इसको। Lack of government documents is a prime reason for exclusions under scheme. My action ensures delivery of services even to the last man standing in the last row in line with the Gandhian maxim and addresses the stakeholders and dilemmas mentioned in the case. अब फ्यूचर में कभी कोई ऐसी केस स्टडी आए, क्वेश्चन आए ना, तो गांधीयन मैक्सिम के बारे में मेंशन करो कि गांधी जी भी यही चाहते थे कि लास्ट मैन जो standing in the last, uh, row है ना, उस तक बेनिफिट पहुंचने चाहिए। Then we will be able to successful, successfully implement the scheme. So this was a simple case study. Moving on to the next question that we have. Case study थोड़ी देखो बड़ी लिखी हुई है, कहानी सी है टाइप की, पर है 20 नंबर की, यानी कि हमें 4 पेज मिलेंगे। पढ़ते हैं। You are a young, aspiring and sincere employee in a government office working as an assistant to the director of your department. आप अपने डिपार्टमेंट के डायरेक्टर के असिस्टेंट हो। Since you have joined recently, you need to learn and progress. Luckily, your superior is very kind and ready to train you for your job. ठीक है। He is very intelligent and well-informed person having knowledge of various departments. In short, you respect your boss and are looking forward to learning a lot from him. Since you have good tuning with the boss, he started depending on you. One day, due to ill health, he invited you to his place for finishing some urgent work. आप उसके घर जाते हो एक दिन। You reached his house and before you could ring the bell, you heard shouting noises. दरवाजे की घंटी बजाने से पहले आपको अंदर से कुछ आवाज़ें आई। आपने थोड़ा इंतज़ार किया। After entering the house, the boss greeted you and explained the work. But you were constantly disturbed by the crying of a woman. आपको एक महिला के रोने की आवाज़ आ रही थी। At last, you inquired with the boss, but his answer didn't satisfy you. Next day, you were compelled to inquire further in the office and found out that his behavior is very bad at home with his wife. आपने नेक्स्ट डे ऑफिस में आके उनके बारे में पता करने की कोशिश की आसपास के लोगों से, तो पता चला कि महिलाओं के साथ उस व्यक्ति का जो व्यवहार है वो ठीक नहीं है। वो अपनी पत्नी को मारता है, पीटता है। उसकी पत्नी ज़्यादा एजुकेटेड नहीं है और एक सिंपल वुमेन है in comparison to her husband.
You see कि जो through your boss is a nice person in the office, office में व्यक्ति बढ़िया है, लेकिन घर पर ये डोमेस्टिक वायलेंस में एंगेज है। ऐसी परिस्थिति के अंदर you are left with following options. अब आपका काम क्या है, सिचुएशन समझ में आ गई, आपका बॉस है, ऑफिस में बहुत बढ़िया है, घर पर बुलाता है एक दिन अर्जेंटली, कुछ काम से घर जाते हो तो आवाज़ सुनते हो, पता चलता है कि वो अपनी वाइफ को बीट मारता पीटता है। अब आपको इसको कैसे हैंडल करना है, तो एग्जामिनर ने आपको खुद कुछ क्वेश्चन सिचुएशन दे दिए हैं, उन्होंने एक एक ऑप्शन दिया और उन्होंने कहा कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस को एनालाइज करना है। नंबर एक ऑप्शन दिया उन्होंने, just ignore thinking about it because it is their personal matter. This is one thing. Ignore करो, तुम्हें क्या लेना देना, उसकी पर्सनल लाइफ है ना, ऑफिशियल लाइफ तो है नहीं, पब्लिक लाइफ तो है नहीं। सेकंड है report the case to the appropriate authority, ये सेकंड ऑप्शन दिया गया है। तीसरे में एग्जामिनर ने आपको बोला कि your own innovative approach toward the situation. तीन चीज़ें पूछी हैं, दो ऑप्शन बता दिए, इनको एनालाइज करो, इनके कॉन्सिक्वेंसेज बताओ दोनों के। तीसरे के अंदर कुछ इनोवेटिव अप्रोच के ऊपर बात करो, आप कैसे हैंडल करते हैं सिचुएशन को। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। तो ये जो टॉपिक है ये आता है हमारा एथिक्स इन ह्यूमन इंटरफेस में ही, सेम चैप्टर जिससे पिछले केस स्टडी उठाई गई थी, और जो टॉपिक है इस चैप्टर में वो है ethics in public and private life. तो मॉरल और एथिकल डायलेमास क्या क्या है यहाँ पर, professional wellbeing versus the social and legal responsibility, extent of intrusion interference in personal lives of others, value conflicts in public versus private life. ये हमारे कुछ मॉरल और एथिकल डायलेमास है इस केस स्टडी में। कौन सी कौन सी वैल्यूज़ एंड एबिलिटीज़ इन्वॉल्व हैं यहाँ पर, courage, objectivity, integrity, compassion, sense of responsibility, emotional intelligence and persuasion skills. ये सारी वैल्यूज़ यहाँ पर इन्वॉल्व हैं। अब हम देखते हैं हमारे एक्शन एंड कॉन्सिक्वेंस। उन्होंने कहा ना एक्शन एंड कॉन्सिक्वेंसेस, तो पहला ऑप्शन क्या था उन्होंने जो दिया था वो था ignore the issue. Now ignoring the issue under the pretext that it is their personal affair might ensure the status quo, यानी कि जो पहले से परिस्थिति चल रही है वो चलती रहेगी in terms of relationship with the boss and ensure professional wellbeing. But this course of action is flawed because it will amount to shrinking of responsibility as a citizen, human being and true well-wisher of boss. तो हम लोगों ने इसको एनालाइज भी कर दिया और उसका कॉन्सिक्वेंस भी थोड़ा समझने की कोशिश की है। आगे और फर्दर इसी में, rights of women are being violated and in case of difference on my part it will continue. ये ई आएगा यहाँ पर, in case. It would amount to a loss of integrity on my part since I would not be true to my values and I would experience dissonance and guilt. तो मैंने अपने बता दिया कि मेरे पार्ट पर उसको इग्नोर करना मेरी कॉन्शियसनेस के लिए भी ठीक नहीं होगा, मेरा कंसाइंस भी मुझे अलाउ नहीं करेगा।
सेकंड ऑप्शन मुझे दिया गया था कि किसी अथॉरिटी को रिपोर्ट किया जाए। Now this is pretty straightforward and would have been preferable if the person involved were stranger to me. कोई मेरे से अनजान होता तो मेरे लिए बहुत ईजी होता। It might help me to remain anonymous as well as ensure justice to the lady. But on the other hand, since domestic violence is a civil, is a civil wrong and the woman isn't educated and lacks awareness, the influential boss might be able to get away. Okay. Domestic violence remedies also involve proper counseling and hence involvement of well-wishers is more advisable. ये था सेकंड हमारा। अब उन्होंने पूछा कि आप अपनी, आपने दो एक्शन जो एग्जामिनर ने दिए थे उनको तो कर लिया सेटअप, अब वो कह रहे हैं कि अपनी तरफ से एनालाइज करो, तुम बताओ क्या होना चाहिए, कुछ और इनोवेटिव अप्रोच हो सकती है। Since my assessment of my boss has been positive, I would prefer to have an honest discussion with him regarding the issue. I would tell him that such practices at home are illegal and would make him see the injustice to his wife. I would persuade him to go for professional counseling as well as anger management therapy. I would also make him see how his behavior impacts his personal relationships with his children. I would tell my boss about how other people in the organization are aware of this behavior at home, of his behavior at home, and the kind of reputation he is building among his staff. This directly correlates with the respect that he commands among his subordinates and colleagues, and hence has a bearing on the work culture as well as performance of department. तो सिंपल जो हम लोग बहुत बेहतर तरीके से हमने अपनी साइड से इनोवेटिव चीज़ बतानी है। So if I ignore the issue, it will, it will be an unethical action. So it is wrong to do. If I persuade him, persuasion is applied, then it becomes an ethical action, which is right thing to do. I would press him to have a conversation with his wife in a hospitable environment where I would make her aware of her rights as well as remedies available to her. I would give her helpline number so that she can complain in case the domestic violence continues. I would keep a tab on the issue, and in case there is no change in the behavior of my boss, then I would report the matter to authorities. यानी कि उसको पूरा संभलने का मौका दिया जाए, उसको बताया जाए कि तुम अपनी पत्नी से भी बात करो, तुम अपनी कोई काउंसलिंग भी ले सकते हो, and you need to make sure तुम्हारे परिवार पर क्या इंपैक्ट पड़ रहा है, तुम्हारे स्टाफ के अंदर लोगों को पता है इसके बारे में। This addresses the issue of domestic violence as well as maintaining the professional integrity. So ethics in public life, they are grounded in ethics in private life. This solution seeks to ensure the same. Simple, खत्म, पूरा का पूरा जो भी था। उसने दो बातें पूछी थी, एक तो ये जो गिवन है इनको एनालिसिस करो, एंड फर्दर अपने कुछ इनोवेटिव अप्रोचेस के बारे में बताओ।
कल हम लोग इसके लास्ट दो केस स्टडीज़ करेंगे, क्वेश्चन नंबर 13, क्वेश्चन नंबर 14। ये दोनों के दोनों 25 नंबर के हैं, थोड़े से बड़े होंगे, एक एक पेज एक्स्ट्रा इसमें यूज़ किया जाएगा। तो ख़त्म करते हैं। Thank you very much. मैंने कल वीडियो नहीं की थी, मैंने बता दिया था, मैंने इंपॉर्टेंट चीज़ सारी कवर कर दी है, कुछ भी मिस नहीं किया है। संडे वाला में मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में कि मेजरली न्यूज़पेपर में इन्होंने हाईलाइट्स किए थे, बस एक दो टॉपिक नए थे वो हम लोग कवर कर ही लेंगे, कर लिए हैं। और, अ, जो एडिटोरियल वगैरह तो संडे को होते नहीं है, बस पूरे सप्ताह का जो भी होता है उसको समराइज़, एक दो पॉइंट जो नए ऐड होते हैं उन्हीं को वो संडे को देते हैं। तो thank you very much, keep supporting the initiative and best wishes for your exam.